अगर कोई फल अंदर से सड़ रहा है तो उसके छिलके पे पानी डाल के आप उसे कब तक ताज़ा रखोगे? वो सड़न कभी ना कभी ऊपर तो आती है। कि ज़िंदगी में ना रास्ता आपको ही तय करना है। चाहे वो आपके फ्रेंड्स हैं, मेंटोर्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, वो अलग-अलग समय में शायद हाथ पकड़ेंगे, मेन लाइन तो आपकी ही होती है। और यहाँ दो जुड़ कैसे रहे हैं कि भाई ये मुझे पूरा करेगी, मैं इसे पूरा करूंगा। We complement each other fantastically well. यहाँ दो भिखारी इसी चक्कर में रिलेशनशिप में आ रहे हैं कि ये मुझे पूरा करेगी, मैं इसे पूरा करूंगा। शुरू शुरू में तो सब बड़ा रोजी कोजी है, अच्छा लग रहा है, पर थोड़े समय के बाद अब इस एक को ये लगेगा कि मेरे तरफ से ही तो जा रहा, उधर से तो आ ही नहीं रहा, मैं ही सेंड कर रहा हूँ। इमोशन, इमोशनल इन्वेस्टमेंट चल रही है, फाइनेंशियल चल रही है, you know हर तरीके से, उधर से तो कुछ आ ही नहीं रहा। तो फिर होगा लड़ाई झगड़े की शुरुआत कि तुम तो अब बदल गए हो, तुम तो पहले ऐसे नहीं थे, जब मिले थे तब तो ऐसे नहीं थे। जब हम Social Media की बात करते हैं, क्योंकि वो जो मैंने 2014 में ब्लॉग लिखा था अटेंशन डेफिशिएंसी सिंड्रोम, उसमें पॉइंट ये कि we are flooded with information. और जब किसी चीज़ की बाढ़ आती है ना, तो आपकी जिम्मेदारी शायद ज़्यादा बढ़ जाती है कि उस बाढ़ में से मुझे चुनना क्या है। पॉवर्टी कॉन्शियसनेस अभी भी हिंदुस्तान में बहुत है कि नौकरी नहीं मिली तो क्या होगा। यार ये जो गाय बैल वो बाहर जानवर जीव जंतु घूम रहे हैं, ये जो अर्थ वॉर्म है, ये कोई करियर बना है इन्होंने रोटी खाने के लिए? वो भी जिंदा हैं, वो भी रह लेते हैं। तो एक इंसान के तौर पे इतना कमजोर क्यों समझते हो कि हम अपने लिए खाना और छत नहीं जुटा सकते?
Welcome to our new podcast. आज के हमारे गेस्ट हैं Satyendra Tiwari Sir, जिनसे करियर विल की शुरुआत हुई थी और जो इंग्लिश पढ़ा रहे हैं दस साल से भी ज़्यादा उनको हो चुके हैं। आज उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। जो वो गहरी बातें करते हैं क्लास के बीच में, लेक्चर के बीच में, उनके ऊपर हमने बहुत सारे डिस्कशन किया है। तो ये मैं जो इंट्रो है वो वीडियो के एंड में इसलिए शूट कर रही हूँ कि हमने बहुत हैवी बातें करी है। तो एक रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ पूरी वीडियो एंड तक देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अच्छा सर, जैसे स्टूडेंट्स को पता है कि आप इंग्लिश के तो टीचर हो ही बढ़िया, बट आप बीच बीच में ना बहुत खतरनाक से हिंदी भी बोल देते हो, तो वो इंटरेस्ट कैसे कि हिंदी भी और इंग्लिश भी?
ओके। अ, अगर आप देखोगे इन जनरल, तो अगर कोई एक भाषा में अच्छा है, एक लैंग्वेज में अच्छा है, तो आपको जनरली दिखाई देगा कि वो बाकी भाषाओं में भी अच्छे होते हैं।
हम्म।
और डेफिनेटली जब हम जैसे इंग्लिश की अगर हम बात करें तो बाहर की भाषा है डेफिनेटली, तो इसको आप रिलेट करते हो अपने मदर टंग से। तो अगर आपकी हिंदी अच्छी है तो फिर शायद इंग्लिश भी अच्छी होती है। तो और मेरा जो मीडियम भी रहा वो दसवीं तक हिंदी माध्यम ही रहा है। और ये बहुत सारे बच्चों का सवाल भी होता है, इवन जब हम पढ़ाते भी हैं कि सर हम तो हिंदी माध्यम बैकग्राउंड से हैं, क्या मुझे इंग्लिश आ जाएगी क्या, तो शायद उनको मेरे इस एग्जाम्पल से थोड़ा कॉन्फिडेंस भी आता है कि नहीं वो भी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और अगर स्कूलिंग की बात करूं तो दसवीं में मेरे संस्कृत में थे 97 मार्क्स और इंग्लिश में थे 92 और हिंदी में भी थे आई थिंक 89।
हम्म।
तो भाषाओं पे रहा है कमांड। वैसे मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हूँ।
ओके, ठीक है। नहीं, जैसे इंडिया में होता है कि इंडिया में स्पेसिफिकली ये है कि अगर कोई इंग्लिश में बात कर दे तो ऐसा लगता है कि या ये तो बहुत ही अच्छा इंसान है या बहुत ही सुपीरियर है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो इंडिया में हिंदी अगर कोई इंग्लिश बोलता है तो वो सुपीरियर क्यों माना जाता है उसको?
मुझे ऐसा लगता है कि इसके पीछे जो रीज़न है वो कॉलोनियल हैंगओवर का रीज़न है। बिकॉज़ इतने सालों तक हम गुलाम रहे तो हमें ये दिमाग में बैठा हुआ है कि जो अंग्रेज़ी होगी वो अच्छी ही होगी, चाहे वो अंग्रेज़ी में कचरा ही क्यों ना हो। तो पॉइंट यही है कि हमें भाषा के ऊपर इंसान अच्छा है या उसके अंदर नॉलेज है, ये सही पैरामीटर नहीं है देखने का। और ये जो कॉलोनियल हैंगओवर टर्म मैंने यूज़ किया, ये बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल होता है। मतलब आप जो लोगों में देखोगे कि इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स वाली बात, जैसा आपने कहा कि अगर कोई अच्छी इंग्लिश बोल रहा है, someone is speaking fluent English, तो हमें लगता है कि अच्छा ये क्या ही बंदा होगा। तो वो उसी <laughs> जो मानसिक दास्ता है, मानसिक गुलामी है, जिसकी जिससे हम बाहर भी निकलते हुए नजर आ रहे हैं। अभी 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 75 इयर्स कंप्लीट हुए हैं, तो काफ़ी कुछ परिवर्तन हमें नजर आ रहा है। जी ट्वेंटी समिट अभी होके हटी है और पूरे देश की जो एक ब्रांडिंग उभर के आई है वो दिखा रहा है कि हम शायद उससे बाहर निकल रहे हैं, उस दिशा में कदम हम बढ़ा रहे हैं।
सर, अभी अभी थोड़ा सा आप अपनी जर्नी के बारे में बताइए कि टीचिंग में कैसे शुरुआत हुई आपकी, क्या-क्या हर्डल्स आए लाइफ में, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
ओके, ओके। एक्चुअली जब मैं अपनी इंजीनियरिंग कर रहा था, at that time I realised कि uh, मेरा इंटरेस्ट किस फील्ड में है।
हम्म।
और uh, जैसे कि हमारे यहाँ मिडिल क्लास में एक सिस्टम होता है, मतलब हमारे यहाँ जनरली हम कॉन्सेप्ट्स ऑफ लाइफ जीते हैं। तो अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं दसवीं तक तो शायद आप पीसीएम लोगे, थोड़े और कमज़ोर हो तो आप पीसीबी लोगे, फिर कॉमर्स और फिर आर्ट्स, जो कि टेक्निकली गलत है। लेकिन हमारी अपब्रिंगिंग इसी तरीके से होती है और एक समय तक शायद हमारे जीवन के डिसीजंस पे हमारा कंट्रोल भी नहीं होता। तो मैंने वो सारी चीज़ें करी, इंजीनियरिंग करी, बट उस दौरान मुझे ये समझ आने लग गया कि यार सारी चीज़ें तो घूम फिर के इंसानी माइंड के आसपास ही घूम रही हैं। हम चाहे मार्केट फोर्सेस देखें, इकोनॉमी देखें, जॉब का सेक्टर देखें, हर जगह माइंड को ही ऑपरेट किया जा रहा है। तो फिर मेरा धीरे धीरे साइकोलॉजी में, माइंड में, पूरी ब्रेन की फंक्शनैलिटी में, इस एरिया में इंटरेस्ट आने लग गया। एक तरह से आप कह सकते हो कि लाइफ स्किल्स वाला जो पूरा एरिया है। And I started reading things, books सुन पढ़ रहा हूँ मैं, लेक्चर सुन रहा हूँ दुनिया भर के जो स्पेशलिस्ट हैं उनके, और धीरे धीरे थोड़ा एंटरप्रेन्योरशिप में भी मेरा इंटरेस्ट जगने लग गया। इसकी शुरुआत तब हुई जब मैं अपने फाइनल ईयर इंजीनियरिंग में ट्रेनिंग का होता है पोर्शन लास्ट सेमेस्टर के अंदर, तो मैं उस समय चंडीगढ़ में था और जिस कंपनी में मैं ट्रेनी था वहीं के लोगों को 60 मिनट्स का एक सेशन मैंने दिया सेल्फ अवेयरनेस के ऊपर, और मैं फाइनल ईयर स्टूडेंट था। मेरे सामने जो लोग बैठे थे वो सब मुझसे 10 से 15 साल सीनियर लोग थे। वो सैटरडे की एक शाम थी और मुझे 4 से 5 बजे का स्लॉट जो है वो दिया गया वहाँ पे। और वहाँ पे ऐसे लोग भी थे जो पटियाला से अप डाउन करने वाले लोग थे, यानी उन्हें 1 घंटे करीब जाने में लगता। लेकिन वो 4 से 5 घंटे का सेशन 5:30 तक चला गया and nobody realise that. On that very day I realise कि यस I have something, जो कि शायद ऐसे लोगों को अगर बांध के रख सकता है जो मेरे से 10 से 15 साल सीनियर हैं, तो कुछ तो है मेरे अंदर काम का। अब वहां से क्या हुआ कि उस सेशन के बाद उस कंपनी ने मुझे जॉब ऑफर करी, बट उसमें मैं जॉब करने के मूड में नहीं था, तो वो मैंने ऑफर डिक्लाइन किया। बट वो क्या करते थे कि वो अलग-अलग इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जा करके सेशंस किया करते थे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के बीच में अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को लेकर के, और इसके लिए वो अपने एक्सपर्ट्स को ले जाते थे जो टेक्निकल होते थे या एचआर के लोग होते थे। तो उन्होंने, उन्होंने मुझे वो काम ऑफर किया और मैंने वो एक्सेप्ट कर लिया। और उसमें मुझे जो पेमेंट मिलती थी वो उस समय fifteen hundred rupees for a fifty minute talk मिलता था। तो अगर मैं एक दिन में, जैसे एक रीजन के अंदर 3 इंजीनियरिंग कॉलेज हैं और सुबह से लेकर शाम तक मेरी 3 टॉक हो गई, तो मेरे 4500 बन गए।
अच्छा।
और मैं ये बात कर रहा हूँ 2011 की।
उस टाइम आप कॉलेज में थे?
हाँ, हाँ, कॉलेज का फाइनल ईयर था, मतलब फाइनल ईयर खत्म होने के बाद, प्रोसेस पूरा होने के बाद ये जर्नी शुरू हुई।
ओके।
फिर जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेजेस जाने लग गया, वहाँ के भी प्रोफेसर्स जो हैं वो आकर के तारीफ़ किया करते थे मेरे टॉक की। मुझे याद है कि इंजीनियरिंग कॉलेज में एक इंडियन आर्मी से रिटायर्ड थे वो, और मैकेनिकल में थे। उन्होंने आगे कहा कि बेटा आपने जिस तरीके से खिचड़ी के तरीके से हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश, फिल्मों की बातें और क्या-क्या सब करके जो डिस्क्रिप्शन दिया वो बहुत अच्छा लगा। तो फिर वो जो कहते हैं ना एक सेल्फ इवेल्युएशन वाली बात, मुझे लगने लग गया कि यार आज मुझे जिस काम में मैं अच्छा हूँ, अगर मुझे करीब 1 घंटे के 1500 मिल रहे हैं, लोग 8 घंटे काम करते हैं, तो इसका मतलब मैं जिस काम में अच्छा हूँ अगर वो करूँ तो मेरे पूरे महीने की क्या वैल्यूएशन है। और इसीलिए शायद किसी जॉब में कभी इंटरेस्ट डेवलप नहीं हो पाया। I didn't write any government exam so far, मैंने वो कभी नहीं लिखा। आ, उसके बाद जिन फिर थोड़ी सी चीज़ें चेंज हुई तो मैं एक इंजीनियरिंग कॉलेज में टीपीओ के तौर पर काम करता था, ट्रेनिंग प्लेसमेंट ऑफिसर। अब उसमें चंडीगढ़ और मोहाली से बहुत सारे कॉर्पोरेट्स आते थे, तो वो जब मुझसे इंटरेक्ट करते थे उन्होंने कहा कि sir you should, you are a corporate material, you should be in corporates, आप यहाँ कॉलेज में क्या कर रहे हैं? तो मैंने कहा अभी करियर की शुरुआती जर्नी है, अलग अलग चीज़ें एक्सप्लोर कर रहे हैं। और फिर वहीं से एक सज्जन अभी चंडीगढ़ में ही कंपनी रन करते हैं, तो उन्होंने मुझे कॉर्पोरेट ट्रेनिंग के बारे में बताया कि sir you are good at communication, ये ये वो, तो आप शायद अगर इस दिशा में जाएं तो बेहतर होगा। तो फिर मैंने भी एक्सप्लोर किया, फिर मुझे पता लगा, मैंने सर्टिफिकेशंस करी।
N L P, mind mapping, इन तरह के N L P is neuro linguistic programming, mind mapping.
और उस टाइम पे इस चीज़ की अवेयरनेस भी नहीं थी इस तरह की।
हाँ शायद, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट उस एरिया में ज़्यादा था माइंड के अंदर, क्योंकि मुझे ये समझ रहा था कि सब कुछ तो उसी हिसाब से, उसी के हिसाब से ऑपरेट हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वो सर्टिफिकेशंस करी और फिर मैं 2014 के स्टार्टिंग में मैं आया दिल्ली, क्योंकि जो आपकी ट्राई सिटी का मार्केट है, Chandigarh, Panchkula, Mohali, that was limited for training industry. तो जब मैं यहाँ पे आया तो आचार्य प्रशांत, आज सभी लोग जानते हैं उन्हें, तो मैंने उनके साथ करीब छः महीने काम किया अद्वैत फाउंडेशन के साथ। और मैं मुरादाबाद में पाँच दिन होता था, M I T engineering college है, मुरादाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और A K G C Ajay Kumar Garg engineering college, ये गाजियाबाद में है। तो यहाँ छः दिन हम ट्रेनिंग देते थे और जो हमारे टॉपिक्स भी होते थे, जैसे आज हम पीडीपी की बात करते हैं, पर्सनैलिटी, तो personality is a very superficial thing because persona is more of a mask thing कि जो आप ऊपर से लगाते हैं।
हम्म।
अब अगर कोई फल अंदर से सड़ रहा है तो उसके छिलके पे पानी डाल के आप उसे कब तक ताज़ा रखोगे, वो सड़न कभी ना कभी ऊपर तो आती है। तो वही चीज़ है कि हमारा जो प्रोग्राम था वो एच I D P करके था, जो प्रशांत सर ने डिज़ाइन किया था, हॉलिस्टिक इंडिविजुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम, कि जो हमारी यूनिकनेस एक इंडिविजुअल के तौर पे, क्योंकि हम सभी का डीएनए यूनिक है बाय डिफॉल्ट, तो इसका मतलब ऊपर वाले ने हम सभी को यूनिक बनाया हुआ है। लेकिन अगर हम असेंबली लाइन वाली लाइफ जीने लग जाएं, जैसा सब जी रहे हैं, जो सब पढ़ाई कर रहे हैं, जो सब करियर बना रहे हैं, जैसे सब शादी कर रहे हैं, जैसे सब बच्चे पैदा कर रहे हैं, जैसे वो पोस्ट वेडिंग प्री वेडिंग कर रहे हैं, तो ये तो ऐसे लग रहा है कि script is already written, you are just a puppet और आप वो रोल निभा रहे हैं। तो वहाँ पे हमने बड़े अच्छे प्रोग्राम्स डिजाइन करे थे जहाँ पे हम लव के बारे में बात कर रहे हैं, और मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स को लव ढाई घंटे पढ़ा रहा हूँ, उनको एक्टिविटीज़ में सिखा रहा हूँ, वहाँ पे अलग अलग तरह की हम एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, और बहुत ही होलिस्टिक डिज़ाइन किया था सर ने वो प्रोग्राम। तो भी बड़ा बहुत ही मज़ेदार जर्नी थी, बट uh, शायद वो थोड़ा सा काम वॉलंटियर एक्ट ज़्यादा था, और मैं घर में अपना, मैं बड़ा हूँ अपने भाइयों में, तो मुझे ये था कि नहीं थोड़ा करियर ओरिएंटेड भी जाना है, थोड़े पैसे भी चाहिए।
हम्म।
तो फिर वहाँ से फिर दिशा बदली और uh, मैं टाइम इंस्टीट्यूट जो है कैट के लिए जाना जाता है, बहुत ही प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है, उनको मैंने ज्वाइन किया। तो मैंने उनको पार्ट टाइम के लिए कहा था कि मुझे तीन दिन का काम चाहिए, सो that कि एक पैसे का सिस्टमेटिक सिस्टम बने और साथ ही साथ मेरा जो कॉर्पोरेट ट्रेनिंग का था जुनून वो आगे चलता रहे।
हम्म।
दिल्ली में भी मुझे मौका मिला था टाटा पावर के एम्प्लॉयज़ के साथ एक सेशन करने का उसी साल में।
हम्म। अच्छा, थ्रू आउट जब ये चीज़ें हो रही थी तो कोई गाइडेंस करने देने वाला भी था कि कौन गाइड कर रहा था आपको कि अभी आप ये चीज़ कर लो या आप ये चीज़ कर लो?
हाँ। आ, नहीं, मैं एक्सप्लोर खुद ही कर रहा था। मतलब I was on LinkedIn back then in twenty four twenty twelve only, दो हज़ार बारह से मैं लिंक्डइन पे हूँ।
खुद ही कर रहे थे। hmm. hmm. अच्छा। हम्म। तो जैसे पेरेंट्स आपके पापा या कोई आपको गाइड करता हो कि ऐसे कर ले या ऐसे कर ले?
आप नहीं, वो लोग थोड़ा सा परेशान जरूर थे बिकॉज उनको लग रहा था कि ये तो थोड़ा अजीब सा जा रहा है, मतलब जैसे इंजीनियरिंग कर लिया तो भाई बाकी लोगों के बच्चे जो हैं वो टीसीएस, इन्फोसिस, विप्रो में जा रहे हैं, तुम क्या कर रहे हो, मतलब ये क्या है।
<laughs> हाँ, ये तो स- हम्म। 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 ये वो स्क्रिप्ट फॉलो नहीं करेगा, ऐसा उनको लगा होगा।
हाँ, मतलब था वो थोड़ा थोड़ा हर पेरेंट्स को होता है।
हम्म।
जैसे मैं जब एक साल के लिए मैं एक इंजीनियरिंग कॉलेज में टीपीओ था, तो जब मैंने वो जॉब छोड़ी तो उनको थोड़ा शौक लगा कि यार तुम्हारी जॉब ठीक ठाक चल रही है, मंथली सैलरी आती है।
हम्म।
दो दिन छुट्टी भी रहती है, तो फिर तुम इसको छोड़ क्यों रहे हो? तो मेरा ये था कि जब तक आप एक डाली को छोड़ेंगे नहीं, अगली डाली पे जाएंगे कैसे? क्योंकि वो जो सिक्योरिटी वाला पूरा आइडिया है ना, सिक्योरिटी आपको हमेशा बाउंड्री के अंदर मिलती है, और हम सभी इंसान के तौर पे चाहते हैं चीज़ों को एक्सप्लोर करना। तो दिक्कत ये है कि एक्सप्लोर आप जब करेंगे तो बाउंड्री को तोड़ना पड़ेगा, बैरियर्स आपको ब्रेक करने पड़ेंगे। हम एक शेल को ब्रेक करके और बड़े शेल में जाते हैं, फिर और बड़े शेल में जाते हैं, और कई बार वो शेल भी हम खुद ही बना रहे होते हैं क्योंकि मेरा ये दायरा है, तो या तो हम ठीक ठीक लगा ही लें।
हम्म। बट बट रिस्क लेने से भी तो डर लगता है ना कि रिस्क लेने।
हाँ, रिस्क लेने से बिल्कुल डर तो लगता ही है, वो रिस्क वाला फैक्टर हमेशा रहता है। जैसे अभी जो पेरेंट्स वाली बात हो रही थी, तो वही बात मैं वहीं पे आ रहा था। जैसे टाइम मैंने ज्वाइन किया तो शायद उसी के लिए ज्वाइन किया था कि चलो एक मन में एक शांति रहेगी, क्योंकि मैं बहुत ही यंग एज में था कॉर्पोरेट ट्रेनर के तौर पे, और ये फील्ड ऐसी है जहाँ पे थोड़ा जब आप एजेड हो जाते हैं, इवन मैंने इस तरह की बियर्ड रखनी शुरू करी थी उसी समय से कि मैं कम उम्र में थोड़ा ज़्यादा लगूं कि लोग मुझे सीरियसली लें।
हम्म।
तो जो मैं टाटा पावर वाला इंसिडेंट बता रहा था, तो वो एक सर हैं, वो कॉर्पोरेट ट्रेनर थे, वो मुझसे मुलाकात हुई उनकी दिल्ली में आने के बाद, और उन्होंने कहा कि you have a unique interest because emotional intelligence, spiritual intelligence, इसकी बात उस समय उतनी ज़्यादा नहीं हो रही थी। तो कहा कि आपका ये जो इंटरेस्ट है बड़ा यूनिक है और मुझे लगता है, उन्होंने बड़ी अच्छी अच्छी बातें भी मेरे लिखी कि you have a fantastic career ahead in corporate training, this and that. तो उन्होंने एक सेशन कराया टाटा पावर में, और इन बड़ी कंपनियों के पास उनका ट्रेनिंग का बजट होता है तो उन्हें करना ही होता है, एम्प्लॉइज भी आ जाते हैं सैटरडे को एक रिचुअल के तौर पे कि भाई लंच मिलेगा, ट्रेनर आएंगे, बातें करेंगे। तो लेकिन उस दिन ऐसा हुआ कि एक सीनियर सज्जन, 55 इयर्स के करीब उनकी एज थी, वो सेशन के बाद मेरे पास आए। उन्होंने यही बात कही कि बेटा सेशन तो हम अटेंड करते ही हैं, कंपनी की पॉलिसी है, लोग आते हैं, time management, goal setting, you know, organisational development, इन पे टॉक होती है, लेकिन आपने जिस तरह से बातें करी हैं रियल, जो शायद कई बार हिट करने वाली भी थी, उस तरह से कोई बात नहीं करता। तो अच्छा ही लगा मुझे मतलब। लेकिन उन सज्जन ने फिर मुझसे किनारा कर लिया जिन्होंने, जो मुझे वहां ले गए थे, उनको शायद लगा हो कि कहीं ये मेरी ही जगह ना गड़बड़ करते, जितने उन्होंने वादे वादे किए थे वो सब खत्म हो गया।
<laughs> हम्म।
तो इससे एक बात तो समझ में आती है कि जिंदगी में ना रास्ता आपको ही तय करना है, चाहे वो आपके फ्रेंड्स हैं, मेंटोर्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, वो अलग अलग समय में शायद हाथ पकड़ेंगे, मेन लाइन तो आपकी ही होती है। तो उस दौरान फिर तीन चार महीने मतलब मैं उतना एक्टिव नहीं था, और उस दौरान मैंने ब्लॉग्स भी लिखे बहुत सारे, दो हज़ार चौदह में ही, सितंबर, यही अगस्त सितंबर का महीना था, क्योंकि रिफ्लेक्ट करने का टाइम मिलता है जब आप कहीं बिजी नहीं हो अपनी ज़िंदगी में, तो उस दौरान जो पढ़ा, जो समझा, उससे रिफ्लेक्ट भी किया। जैसे आज हम रील्स के ज़माने में हैं, और यहाँ जो सबसे बड़ी बात आती है वो आती है अटेंशन डेफिशिएंसी। मेरा जो पहला ब्लॉग था वो इसी के ऊपर था कि attention deficiency syndrome, pandemic of twenty first century. ये इक्कीसवीं सदी की पैंडेमिक है, अटेंशन डेफिशिएंट है, हम कहीं भी टिक नहीं सकते थोड़ी देर तक।
और ये आपने उस टाइम लिखा था?
हाँ, दो हज़ार चौदह में वो तो नेट पे अवेलेबल है।
हम्म।
तो उस दौरान मैं काम नहीं कर रहा था, बट वही बात की आप अपने आप को काम के लिए तैयार करते हैं। जैसे हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स भी होते हैं या नौजवान लोग हैं जो कॉम्पिटिटिव सेगमेंट में प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनको जब असफलताएं मिलती तो उनको लगता है कि यार अब क्या होगा, अब क्या होगा, और वो बहुत बड़ा झटका भी होता है।
हम्म।
लेकिन शायद वो आपको मौका मिलता है कुछ और अपने बारे में एक्सप्लोर करने का, सीखने का, पढ़ने का। तो खैर उसके बाद मैंने टाइम के लिए अप्लाई किया और मैंने पार्ट टाइम के लिए गया था कि मेरा जो अपना शौक है ये वाला वो बना रहे। और मैंने बैंक पढ़ाने के लिए अप्लाई किया था क्योंकि मुझे पता था बैंक पढ़ाने के लिए मुझे नहीं पढ़ना पड़ेगा उतना, बिकॉज मैंने खुद कैट की प्रिपरेशन करी थी अपने टाइम में।
हम्म।
मेरी दो क्लासेस हुई नोएडा सेंटर पे और उनके साउथ दिल्ली सेंटर पे, और एचआर का फ़ोन आ गया कि सर हम आपको चाहते हैं कि you should be full time with us, you have a fantastic response from students. तो मैंने कहा चलो ठीक है भाई देख लेते हैं, वो भी करके। अब वहाँ पे भी एक बड़े अच्छे लीडर मिले, जैसे हमारे पास यहाँ राकेश सर हैं एक फैमिली के हेड के तौर पे। तो आ, मतलब अनफॉर्चुनेटली वो अभी है नहीं इस दुनिया में, 2020 में उनका निधन हो गया। उनका नाम अंकुर जैन था। तो आ, उन्होंने मतलब मेरे अंदर उस तरह की स्किल्स देखी कि दिस पर्सन हैज़ पोटेंशियल। तो आ, मैंने दिसंबर में ज्वाइन किया, 10 दिसंबर का वो दिन था शायद, मुझे अभी भी याद है। और जनवरी में उन्होंने मुझे कहा कि आप कैट क्यों नहीं पढ़ाते, you are a CAT material. तो and that was a kind of you know अजीब सी बात थी वो, बिकॉज उस ऑर्गेनाइजेशन में भी uh, इतनी जल्दी अगले सेगमेंट में पढ़ाने को नहीं मिलता, because CAT is the toughest examination not of India only but Asia माना जाता है अगर हम एप्टीट्यूड सेगमेंट की बात करें जहाँ पे इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग पूछी जाती है। तो मैं कैट पढ़ाने लग गया। उसके बाद जनवरी 2015 में आ, उनका एक सेशन था, शिवाजी कॉलेज है दिल्ली यूनिवर्सिटी का, और वहाँ पे टॉपिक था सेशन का why petroleum prices decline across the globe, because 2014 में प्राइसेज अचानक बहुत तेजी से गिरी थी। वो सेशन उन्हें देने जाना था। उन्होंने मुझे कहा कि सत्येंद्र आई फील कि आप अच्छा दे लोगे। तो और वो चीफ नॉलेज एक्सपर्ट थे, हेड थे वो इंग्लिश विंग के, वो इतना विश्वास जता रहे हैं। उन्होंने सारा कंटेंट प्रोवाइड किया मुझे। मैंने 26 जनवरी की छुट्टी में वो 7-8 घंटे लगा के पढ़ा, बिकॉज जिनको सेशन देने जाना था वो भी एलीट बच्चे थे, डीयू का कॉलेज था वो भी, और उस समय एक स्पेशल कोर्स उनका चलता था, मुझे अभी नाम नहीं ध्यान आ रहा। मतलब वो बच्चे ऐसे थे जो सब 90% 95% वाले बच्चे थे, उनके प्रोफेसर्स भी साथ में थे। अब ऐसे में आप उनके सामने खड़े होकर बात करेंगे तो बात में दम होना चाहिए, तभी बात कर पाओगे। तो शायद वो सारा रिसर्च हुआ, 90 मिनट का वो सेशन था, बहुत ही अच्छा गया वो सेशन। और जो फैकल्टीज थे उन्होंने हमारी टीम को कहा कि सर के साथ एक और सेशन अरेंज कराओ। तो फिर वो दौर बड़ा अच्छा रहा। उसके बाद डीयू के बहुत सारे कॉलेजेस में अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर सेशंस हुए। और ये बात थोड़ी सी मतलब ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी नहीं थी कि कोई एक नया बंदा जो रिक्रूट किया गया है वो इतनी जल्दी ये सारे काम करने लग जाए। फिर मैं कैट के एलीट बैच लेने लग गया। एलीट बैच वो बैचेस होते थे जहाँ पे बच्चे D T U, I I T, S R C C, Saint Stephen's, यानी जो हमारे देश के एलीट कॉलेज हैं, और टाइम है उस समय करीब करीब 500 के करीब बच्चे इन कॉलेजेस से आते थे।
हम्म। हुँ।
और वो हाँ हाँ हाँ।
अच्छा सॉरी टू इंटरप्ट आपको ना बहुत डिटेल में याद है चीज़ें, तो मतलब क्या ओवरथिंक करते हो आप?
हाँ बिल्कुल डिटेल है। नहीं ओवर थिंकिंग नहीं है।
तो इतनी डिटेल में कैसे याद रहता है आपको?
स्क्रिप्ट because जब आप एक जर्नी को जीते हैं ना, एक होता है देखो लाइफ में जैसे आप सुपरफिशियल हैं या गहराई से आते हैं, तो शायद अगर आप सुपरफिशियलिटी के साथ लाइफ लीड करोगे तो वो चीज़ें भूल जाती हैं बिकॉज़ लेकिन क्योंकि वो आप सारी चीज़ें जैसे आप अभी जो गहराई वाली बात कर रहे थे ना कि बच्चे कहते हैं कि सर की गहराई बड़ी मतलब ऑर्गेनिकली निकलती है नेचुरली, और हम बड़े सुनने में बड़ा मजा आता है, तो वो तब निकलती है क्योंकि वो शायद लाइफ उस तरह से जीने की कोशिश भी करी है मैंने, वो चीज़ मेरी अपनी है।
हुँ। हाँ। हुँ। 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 हुँ।
वो अगर शायद किताबी होती, रट के मुझे मोटिवेशन देना होता तो वो चीज़ नहीं निकलती।
हुँ। कि आप कैट के लिए पढ़ाते थे स्टूडेंट्स को, फिर वहाँ से एसएससी और बैंकिंग में कैसे शिफ्ट हुए? एग्ज़ैक्टली।
वो जो थोड़े थोड़े समय का एक पीरियड होता है, जैसे अब उस ऑर्गेनाइजेशन में भी दो साल के बाद शायद मुझे लगने के लग गया कि you know मेरा पोटेंशियल और है।
हुँ। हुँ।
अब वहाँ पे भी, और उस समय आ, मेरी शादी भी फिक्स हो रही थी और मैंने उस समय वो जॉब छोड़ी जो अभी आप रिस्क की बात कर रहे थे।
हुँ। हुँ।
तो लोगों को लगा कि यार टाइम जैसा रेप्यूटेड ब्रांड, राइट, और इतनी अच्छी जॉब, अच्छे बच्चे पढ़ाने को मिल रहे हैं, you know elite बच्चे हैं, दिमाग उनका अच्छा, अच्छी आरसी पढ़ा रहा हूँ उनको, साइकोलॉजी, फिलोसफी, इकोनॉमिक्स, सब कुछ, सब कुछ अच्छा चल रहा है।
हुँ।
बट uh, उसकी वजह से कॉलेज सेशंस की वजह से भी चीज़ें अच्छी हो रही थी। मैं इंटरव्यू पैनल में होता था I am call getters के, बच्चों का बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स था, बहुत सारे बच्चे अभी भी कनेक्टेड हैं, वो उतने पुराने भी।
हुँ।
लेकिन उस समय मैंने ट्रांजिशन किया कि मुझे ये लगा कि ये जो बैंकिंग एसएससी वाला सेगमेंट यहाँ पे है, अब हम उस पर आ रहे हैं कि इस पे आना कैसे हुआ। मुझे ये लगा कि जिन बच्चों को मैं गाइड कर रहा हूँ ऑलरेडी अच्छे बैकग्राउंड से आते हैं, बिकॉज वो देश के एलीट कॉलेज में है, इसका मतलब उनकी स्कूलिंग अच्छी हुई है, उनकी पेरेंटिंग अच्छी रही है, they they belong to privileged class. अगर मैं उनको थोड़ा सा हेल्प करके उनको पॉलिश करके आईएम्स में भेज सकता हूँ, प्रीमियर बी स्कूल्स में भेज सकता हूँ, तो जो ये वाला सेगमेंट है हमारे एसएससी और बैंक का, ये एक्चुअली मिडिल क्लास का है। और यहाँ पे बच्चा लैंग्वेज की वजह से बहुत स्ट्रगल करता है। इवन आप देखोगे तो जो ग्रुप डी के पेपर्स हैं उनमें ज़्यादा बच्चा इसीलिए जाता है क्योंकि वहाँ पे इंग्लिश नहीं पूछी जाती। उसको ये लगता है कि यार ये बड़ा मुश्किल काम है, ये तो नहीं ही होगा। तो मुझे वो चीज़ थी कि भाई उन बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस इंस्टॉल करना है कि आपके लिए भी ये काम आसान है। तो उसके बाद से फिर ट्रांजिशन हुआ, फिर एक और ऑर्गेनाइजेशन मैंने ज्वाइन किया। वही मतलब जब मैंने शिफ्ट किया तो जो एक्सपीरियंस रहा वो भी बड़ा अच्छा रहा। अपने आप में बड़े सारे चेंजेस करने पड़े, बिकॉज जो कंटेंट शायद हम एक कैट के बच्चे को 20 मिनट में समझा सकते हैं, वो एसएससी के बच्चे को लग जाता था एक घंटे, डेढ़ घंटे।
हुँ। हुँ।
तो हाँ, मैंने भी बहुत कुछ सीखा, क्योंकि भाई अगर मैंने ये डिसीजन लिया है कि मुझे हेल्प करना है इन तरह के बच्चों को, तो पहले मुझे उनके लेवल पे उतरना पड़ेगा, फिर उनका हाथ पकड़ के मैं उनको ऊपर लेके आ सकता हूँ जहाँ उनको आना चाहिए।
हुँ।
तो ये जर्नी भी बड़ी एक्साइटिंग रही और बड़े अच्छे फीडबैक मिले।
यहाँ से आप क- राकेश सर से कैसे मिले?
आ, क्योंकि जो मेरा डिसीजन था बैंकिंग और एसएससी के बच्चों को पढ़ाने का, फिर जब आया मैं इस सेक्टर में तो मुझे पता लगा कि इसमें तो सबसे बड़ा नाम राकेश सर का ही, बिकॉज मुझे इस इंडस्ट्री का आइडिया भी नहीं था, बिकॉज मैं दूसरे सेगमेंट से बिलोंग करता था। और उसी समय राकेश सर ने एक वीडियो यूट्यूब पे डाली थी अपने चैनल पे कि अगर आप पढ़ाने के लिए पैशनेट हैं और हैं तो आप मुझसे आकर के जुड़िए। उन्होंने एक नंबर भी वहाँ पे डाला। तो फिर उसके जरिए कुछ कांटेक्ट हुआ, कुछ और कॉमन टीचर्स भी मिले, उनके जरिए फिर मुलाकात हुई सर के साथ। बहुत ही अच्छी मीटिंग रही और सर किस तरह की पर्सनालिटी है वो सभी को पता है, बहुत ही हम्बल, बहुत ही डाउन टू अर्थ। और उन्होंने फिर अपने साथ पढ़ाने का मुझे मौका दिया ऑफलाइन क्लासेस में, और ये शुरुआत हुई मुझे लगता है जुलाई 2018 में। तो सर के साथ इंग्लिश स्पेशल बैच ऑफलाइन में आना शुरू हुआ और आई थिंक तीन महीने हमारे बीते थे। तो उसी के बाद सर ने ये आइडिया मेरे सामने इंट्रोड्यूस किया कि सर एक हमारे पास ऐप है Careerwillapp, हम वहाँ पे भी एक एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं और मुझे लगता है कि आपके साथ वो करना सही रहेगा। तो यहाँ पे हम ऑनलाइन क्लासेस देंगे और बहुत ही नॉमिनल फीस में देंगे। तो वो भी मतलब एक रिस्क ही था बिकॉज एक नई चीज़, बट लेकिन मैं रिस्क लेता आया हूँ। वो एंटरप्रेन्योरियल अंदर से वो हमेशा से रहा है जिंदा। इवन एक पॉइंट मैंने मिस कर दिया, इंजीनियरिंग कॉलेज से निकलने के बाद मैंने अपना एक स्टार्टअप भी शुरू किया था, उसका नाम रिसेंट एजुसॉल था, जहाँ पे मैंने डिजाइन किए थे प्रोग्राम्स इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट कॉलेजेस के बच्चों के लिए, और वो खासतौर से सॉफ्ट स्किल बेस्ड थे, फाइव डेज का प्रोग्राम होता था। तो आ, उसमें जाकर के उनको ट्रेन करना, बिकॉज ये बहुत बड़ी समस्या है हमारे देश में, सारी डिग्रीज इकट्ठी कर लेते हैं, but when it comes to communication, particularly in interview, GDs, they do not know how to handle this situation. तो वो सब किया था मैंने। तो मैंने कहा चलो एक जर्नी और लेते हैं, सर विश्वास दिखा रहे हैं ये। तो फिर वहां से शुरुआत हुई और बहुत ही you know basic level से हमने शुरू किया था। इसी मुखर्जी नगर में एक बिल्डिंग हमने रेंट पे ली, वहां पहले एक स्टूडियो बनाया, फिर दो स्टूडियो बनाया और अक्टूबर 2018 में पहला बैच आया था। और आयरनी आप ये देखो कि उस समय जो मेरा ऑफलाइन बैच था उसकी फीस जो थी वो सेवन थाउजेंड थी और वो हम फाइव नाइन नाइन में लेके आए थे। तो ये भी एक बड़ा गैप था कि ये पूरा का पूरा कोर्स आप इस प्राइस पॉइंट में पहुंचा रहे हैं। बट हमें ये समझना होगा कि इंडिया जो है वो प्राइस सेंसिटिव मार्केट है और जिनको हम कैटर कर रहे हैं, बिकॉज करियर विल ने एक रिकॉर्ड ही कायम किया है अगर हम टेक सेगमेंट में देखें, और वो शायद हमारी शुरू से जो ये सोच रही है वो इसके पीछे बड़ा मुख्य कारण है कि जो बच्चा उन गांव में है, tier two, tier three, tier four, tier six छोटे सिटीज में, कस्बों में है, वो उतने पैसे नहीं पे कर सकता। तो अगर आप उसको क्वालिटी कंटेंट एक कम प्राइस में देंगे, कम फीस में देंगे, तो वो डेफिनेटली उसको एक्सेप्ट करेगा और घर घर तक पहुंचा पाए।
घर घर तक हम पहुंचा पाएंगे एजुकेशन को।
बिकॉज हमने एडवर्टाइजिंग मार्केटिंग पे कोई खास खर्चा नहीं किया करियर विल ने, बिकॉज पब्लिक डोमेन में सब जानते हैं, हमने कभी वो खर्चा नहीं किया। लेकिन आज हम जिस लेवल पे हैं, क्योंकि जब मैंने शुरू किया था तो उस समय करियर विल का डाउनलोड दस हजार था और आज हम करीब आई थिंक साठ लाख से ऊपर है।
ये जर्नी इसी साल अक्टूबर में हम पाँच साल इसको कंप्लीट करेंगे, तो ये अपने आप में एक बहुत ही रिमार्केबल जर्नी है और इसके लिए डेफिनेटली क्रेडिट जाता है राकेश सर को, बिकॉज उन्होंने ये सारी चीज़ें कंसीव की, कंसेप्चुलाइज किया, सोचा और फिर एक सिस्टमेटिक तरीके से इसको आगे बढ़ाया। और जहाँ से शुरुआत हुई, सर बार बार ये बोलते भी हैं जब भी उन्हें मौका मिलता है, तो मैं इस पॉडकास्ट के माध्यम से भी उन्हें बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगा। मैं मुझे शायद मौका नहीं मिल पाता, वो साथ में खड़े होते हैं, वो बोल देते हैं कि Satyendra Sir ने शुरू किया, लेकिन डेफिनेटली मतलब उनका जो रोल है वो एक बड़े भाई के तौर पे ही रहा है। और शायद हमारे ऑर्गेनाइजेशन का कल्चर भी यही है। आप देखोगे अगर आ, मतलब ऑर्गेनाइजेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से मैं अगर बात करूं तो आज हम कंप्लायंस टू कमिटमेंट वाली जर्नी में, आप बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स को देखिए, आज वो प्रेशर नहीं है कि आप नाइन टू फाइव वाली नौकरी करें, अगर आपकी you know पंचिंग नहीं हुई तो सैलरी कट जाएगी, ये सब चीजें बड़ी कंपनियों से भी हट चुकी हैं। तो कंप्लायंस से ज्यादा कमिटमेंट की जो आपके यहाँ एम्प्लॉय है वो खुद बड़े कमिटमेंट से काम कर रहा है, बिकॉज उसको लग रहा है कि उसके बदले उसको रिटर्न मिलेगा। तो सब अपने अपने आप में, जैसे कहते हैं ना, अपना बिजनेस ओन कर रहे हैं आप, तो यहाँ पे एम्प्लॉय से ज्यादा आप खुद के ओनर हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका बेहतर हो, बेटरमेंट हो करियर में, तो you have to you know give your best. तो ये कल्चर डेवलप हुआ है और वो लीवे हमेशा से राकेश सर ये देते रहे हैं।
ठीक है सर, अब एक अनयूजुअल सा सवाल है कि थोड़ा प्यार के बारे में बताइए कि आप क्या सोचते हो प्यार के बारे में।
हाँ,
जैसे आपने अभी बताया कि एक आपने लेक्चर दिया था पूरा इसी के ऊपर, लव के ऊपर, तो उसके हाँ, तो यंग बच्चों को थोड़ा बताइए इसके बारे में।
प्यार के बारे हाँ हाँ, वो सेशंस होते हैं। अच्छा, एक जो सबसे बड़ी समस्या जो आपने यंगस्टर्स वाली बात करी है ना, आ, इसमें हमें ये देखना पड़ेगा कि जैसे ही हार्मोन्स बदलते हैं, दस साल तक तो लड़का लड़की सब ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं। वैसे आजकल हार्मोन्स जल्दी आ रहे हैं बच्चों को, शायद खाने पीने में भी गड़बड़ हो रही है। अदरवाइज प्यूबर्टी के बाद सारे फीलिंग्स बदलती है। अब उसी लड़के और लड़की जो साथ में पहले खेल रहे थे, अब शायद बारह तेरह साल में वो हाथ मिलाएं या एक दूसरे को स्पर्श करें, उनको लगता है कुछ स्पेशल हो गया, और शायद ये थोड़े और समय तक बना रहे, चौदह पंद्रह साल तक, और उसको आप फिर नाम दे दो प्यार का। तो ये हार्मोन्स हैं, अगर आपके हार्मोन्स निकाल लिए जाएं मेल और फीमेल वाले, तो वो प्यार गायब हो जाएंगे। तो पहली बात को प्यार को हम बड़े ही बेसिक लेवल पे चले आए, और लव तो हम बड़े I love my shoes, I love my car, I love my house. Love इतना हल्का शब्द नहीं है। एक जो सबसे बड़ी समस्या फिर फर्दर निकल के आती है कि अटैचमेंट और लव को हम एक समझ लेते हैं, जबकि वो डायमेट्रिकली ऑपोजिट कॉन्सेप्ट्स हैं। अब मैं थोड़ा इसको समझाने की कोशिश करता हूँ, अटैचमेंट होता कैसे कि भाई आप किसी भी चीज़ के साथ अटैच्ड हो सकते हो। आपका कोई फ़ोन आपके पास दो साल रहा, आपकी गाड़ी है, आपका घर है, आपका कमरा है, आपका बेड है, अटैचमेंट तो किसी के साथ हो सकती है। तो वैसे ही हमें अटैचमेंट किसी इंसान के साथ भी हो सकती है, because mind is a function of time and space. हमारा माइंड कहीं पे भी अगर थोड़ी देर रह जाए, टाइमिंग की बात, और उस जगह पे रह जाए, तो उससे कनेक्शन एसोसिएशन बिल्ड कर लेता है। तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो लव है। और अगर हम थोड़ा इसको फ्लो चार्ट के जरिए समझने की कोशिश करें तो सबसे पहला काम क्या होता है कि जब आप किसी से मिलते हो तो आप उसको अटेंशन देते हो, थोड़ी देर अटेंशन देते रहो, अटेंशन के बाद होगा अट्रैक्शन।
अट्रैक्शन के बाद होती है अब अटैचमेंट। अब उसके मैसेज का इंतजार, खाना खाया कि नहीं, कैसी हो, क्या कर रहे हो, अरे मैसेज आज नहीं आया। तो अटेंशन, अट्रैक्शन, अटैचमेंट। अटैचमेंट के बाद अब आती है बात एडिक्शन की। अब लत लग गई, जो गाना भी है ना, मुझे लत लग गई, हमें लत लग जाती है फिर उस इंसान की, उस मैसेज की। एडिक्शन के बाद क्या आती है? स्लेवरी। कोई भी लत आपको किधर लेके जाती है? गुलामी की तरफ लेके जाती है, क्योंकि अब आप उस लत के गुलाम हैं, बेचैन हो जाएंगे आप। फोन नहीं उठ रहा, मैसेज नहीं आ रहा, नाराजगी है क्या, पहले फोन बंद हुआ, फिर आपने व्हाट्सएप किया, उसका भी जवाब, मैसेज का जवाब भी नहीं आ रहा, ईमेल का जवाब, लग रहा है मामला गड़बड़ी हो गया आपके। तो ये अटैचमेंट, एडिक्शन, एडिक्शन से गुलामी, और गुलामी किधर लेके जाती है? सफरिंग की तरफ। कोई भी गुलामी कभी आपको खुशहाली दे सकती है? नहीं। तो मैंने ये फ्लो चार्ट बड़े लॉजिकली तरीके से समझाने की कोशिश करी है, बिकॉज मैं इंग्लिश में भी बच्चे इसी बात से जानते हैं कि सर साइंस ऑफ लैंग्वेज समझाते हैं, चाहे वो ग्रामर है, वोकेबलरी या कॉम्प्रिहेंशन है। हम एप्टीट्यूड टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, आप यहाँ थियरी पढ़ने नहीं आते, सब कुछ पढ़ने के बाद हम आपको काम के लायक बनाते हैं। तो वही चीज यहाँ पे भी है। तो आपने क्या देखा कि अटैचमेंट जो है वो सफरिंग तक लेके जाएगी, और यहाँ दो जुड़ कैसे रहे हैं कि भाई ये मुझे पूरा करेगी, मैं इसे पूरा करूंगा। We complement each other fantastically well. यहाँ दो भिखारी इसी चक्कर में रिलेशनशिप में आ रहे हैं कि ये मुझे पूरा करेगी, मैं इसे पूरा करूंगा। शुरू शुरू में तो सब बड़ा रोजी कोजी है, अच्छा लग रहा है, पर थोड़े समय के बाद अब इस एक को ये लगेगा कि मेरे तरफ से ही तो जा रहा, उधर से तो आ ही नहीं रहा, मैं ही सेंड कर रहा हूं, इमोशन, इमोशनल इन्वेस्टमेंट चल रही है, फाइनेंशियल चल रही है, यू नो, हर तरीके से, उधर से तो कुछ आ ही नहीं रहा। तो फिर होगा लड़ाई झगड़े की शुरुआत कि तुम तो अब बदल गए हो, तुम तो पहले ऐसे नहीं थे, जब मिले थे तब तो ऐसे नहीं थे। तो भाई दो भिखारी करेंगे क्या? आप मिले थे इस चक्कर में कि ये मुझे पूरा करेगा, मैं इसे पूरा करूंगी टाइप। पूरा करने के लिए खुद के पास होना तो चाहिए। हैं दोनों खोखले खाली, इसी चक्कर में मिले थे वो। तो जब आपके अंदर ही खोखलापन है तो आप सामने वाले को क्या ही देंगे? तो फिर शायद जो शुरू हुआ था वो छह महीने के बाद ये लगने लगता है कि we should part our ways, I think it's not working any more, and this is the reality of today. Breakup, matchup, patchup, ये सब चल रहा है, और बड़ी कम उम्र से अब तो शुरू हो गया बच्चों के। वो शायद जिसको कहते हैं ना कि मिसप्लेस्ड प्रायोरिटीज हैं, वो हार्मोन्स को इंस्टिगेट करने वाले सोर्सेज भी आज बहुत हैं। जब हम Social Media की बात करते हैं, क्योंकि वो जो मैंने 2014 में ब्लॉग लिखा था अटेंशन डेफिशिएंसी सिंड्रोम, उसमें पॉइंट ये कि we are flooded with information, और जब किसी चीज़ की बाढ़ आती है ना तो आपकी जिम्मेदारी शायद ज़्यादा बढ़ जाती है कि उस बाढ़ में से मुझे चुनना क्या है। तो जब आपके पास इतना कुछ है देखने के लिए, कंज्यूम करने के लिए, सुनने के लिए, पढ़ने के लिए, तो इसमें वो भी लोग हैं जो शायद इसका बेहतर इस्तेमाल कर जाएं और बड़ी-बड़ी उपलब्धियां हासिल कर लें, बहुत कुछ सीख लें। लेकिन इसके लिए इनर कॉन्शियसनेस थोड़ा चाहिए। ज़्यादातर लोग तो बह जाएंगे, और वो आज की बहुत बड़ी समस्या। आज छोटे-छोटे बच्चे जो हैं, जिसको हम कह रहे हैं कि you know virtual, virtual autism के शिकार हैं वो।
मैं खुद अभी मेरी डॉटर दो साल की हो रही है और मैंने घर में टेलीविज़न नहीं रखा हुआ है। हम तो दिन भर टीवी नहीं रखा, उसके होने के बाद हटा दिया टीवी।
अच्छा, टीवी नहीं है बिल्कुल भी?
फ़ोन हम मतलब नहीं यूज़ करते हैं, क्लास तो लेते हैं, वो पैनल है ये जो चाहे देख सकते हैं, बट बच्चे के सामने नहीं है वो। क्योंकि आज आप अगर ऑब्जर्व करो तो छोटे छोटे बच्चे, और बहुत सारे पेरेंट्स भी शायद इस बात से इत्तेफाक रखेंगे, उनके बच्चे बोल नहीं रहे हैं, क्योंकि वो उनको बड़ा आसान सा लगता है कि इसको स्क्रीन दे दो खाना खिलाने के लिए, और बच्चा जो है वो एक वर्चुअल दुनिया में जी रहा है, तो उसको रियलिटी से कोई लेना देना नहीं। जो बच्चे का ब्रेन है वो शायद पांच साल तक बहुत ज्यादा काम करता है, डेवलप होता है, उसको बहुत सारी चीजें एक्सप्लोर करनी है। आपने उसको सोफा पे बैठा के फोन पकड़ा दिया, अब बच्चे पेरेंट्स कह रहे जी बच्चा बोलता नहीं, आप बोल रहे हो क्या उसके साथ? बच्चा आपके ज्ञान से नहीं चलेगा, बच्चा जो देखेगा वो करेगा। आप भी फोन में लगे हैं, वो भी फोन में लगा है। तो बात क्या कर रहे थे भाई द वे हम, प्यार वाली ना? <laughs> हाँ, तो वहां पे फिर वापस आ जाते हैं।
ठीक है, तो सर आपके हिसाब से फिर ट्रू लव क्या है?
ट्रू लव डेफिनेटली अटैचमेंट नहीं है, एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस होनी चाहिए। जैसे अभी हम एक जो फ्लो चार्ट अभी मैंने डिस्कस किया, attention, attraction, attachment, addiction, slavery and suffering. तो अगर हमारे सो कॉल्ड लव रिलेशनशिप्स में आपको सफरिंग मिल रही है, ये दो पति पत्नी के बीच में भी, मतलब एक कपल के बीच में हो सकती है, दो प्रेमियों के बीच में हो सकती है, किसी भी दो नॉन लोगों के बीच में हो सकती है। अगर आप उस संबंध में सफरिंग में हैं तो इसका मतलब वहां लव तो नहीं है, ये बात पक्की है, है कुछ और। अब लव क्या है? जैसे मैंने कहा कि जो अटैचमेंट और लव है ये डायमेट्रिकली ऑपोजिट कॉन्सेप्ट्स हैं। लव आपको कंप्लीट फ्रीडम देता है, और अगर वो सीखना है तो आप एक छोटे बच्चे से सीख सकते हैं। लव को सीखने का तरीका एक छोटे बच्चे को आप देख लीजिए, क्योंकि जो हमारी नेचुरल इंस्टिंक्ट्स हैं वो एक बच्चे में साफ नजर आती हैं। उसके अंदर फ्रीडम है, उसके अंदर जॉय है। आप एक छोटे बच्चे को देखो, वो अभी चिघाड़े मार के रो रहा है और थोड़ी देर में वो हंसने भी लगता है, और उसके रोने में भी वही इंटेंसिटी है जो उसके हंसने में है। क्यों? क्योंकि वो लाइफ के साथ कंप्लीटली इमर्स्ड है। वो ये भी नहीं सोच रहा कि ये मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे, मैं रोता हुआ अच्छा लग रहा हूं कि नहीं, मेरा मेकअप तो नहीं खराब हो गया, you know, लोग मुझे क्या देख रहे होंगे, मेरा चेहरा कैसा लग रहा है हंसते हुए, दांत तो नहीं दिख रहे, वो कुछ नहीं सोचता है। तो हम जो बड़े समझदार हो के बच्चों को सिखाने जाते हैं ना, अगर आप बच्चों को ऑब्जर्व करने लग जाएं तो हमें उनसे बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है। आप उनको छोड़ दीजिए क्योंकि वो प्योर फॉर्म में है, हम तो फिर करप्ट करने वाला काम ज्यादा करेंगे। अपना जिंदगी जो दर्द में है, जिस फिलोसफी और जिस तरीके से हमने चला है, शायद वही हम उसके ऊपर भी थोप देते हैं। आप देखो, ऑब्जर्व भी किया होगा, गर्ल्स इन जनरल जब बच्चियां होती हैं छोटी तो वो हाईली एनर्जेटिक होती हैं, बिकॉज मतलब लेडी को नेचर ने ये पावर भी दिया है, वो हर तरीके से ज़्यादा एम्पावर्ड है। मतलब इसमें कोई इस तरह की डिबेट वाली बात नहीं है, बट है वो शक्ति है उसके अंदर। मेंटली हम ज़्यादा स्ट्रांग पाते हैं लड़कियों को, लेकिन समय बढ़ने के साथ साथ वो लड़कियां चुप हो जाती हैं, ये हमारी सोसाइटी में नजर आता है। तो जो बच्ची इतनी उच्छृंखल थी, एनर्जी थी उसके अंदर, वो चुप कैसे हो गई? क्योंकि आपने जो नेचुरल था उसको दबा दिया।
तो नेचुरल अगर आप दबाओगे तो फिर वो दबता चला जाएगा और फिर वो परमानेंटली चुप हो जाता है। बच्चा, अब जैसे बच्चा सवाल पूछता है, लोग कहते हैं अरे चुप रहो, कितना पूछते हो, कितने बात करते हो, कितना बोलते हो। वो बच्चा चुप नहीं हो जा रहा है। आज तो बच्चे छह सात साल में चुप हो जा रहे हैं। आपके पास पैसा है, घर है, आपने कमरा भी दे रखा बच्चे के लिए अलग। हम, हमारे अंदर पूरा का पूरा सिस्टम ये एहसास कराता है ना कि आप अधूरे हैं, आप अपूर्ण हैं। इस इंसान से जुड़ जाइए पूरे हो जाएंगे, ये फोन खरीद लीजिए पूरे हो जाएंगे, ये क्रीम लगा लीजिए पूरे हो जाएंगे, ये गाड़ी खरीद लीजिए पूरे हो जाएंगे। वो तो ये करते रहेंगे, हम पूरे ही हैं, अधूरे नहीं हैं। और वो एहसास उस छोटे बच्चे को है, लेकिन जैसे ही वो थोड़ा बड़ा होगा अब हम उसे झुनझुने पकड़ाने शुरू करेंगे, अब हम उसे सक्सेस बताएंगे कि बेटा आप ये करेंगे तो आपको ये मिलेगा। वो बच्चा खुद ही कर रहा था ना, वो उसको रात दिन का भी नहीं पता है, वो दिन में रात में भी जग जाते हैं बच्चे, तो उनको खेलना है वो खेलेंगे। अब हम उन्हें कॉन्सेप्ट देना शुरू करेंगे कि भाई आप ये करोगे तो आपको ये मिलेगा। और आप जब थोड़ा डीप डाउन देखना शुरू करते हैं तो ये प्रोग्रामिंग जो हमारे दिमाग में बचपन में डाली गई, ये उम्र बढ़ने के साथ साथ यही काम करती है। हम दो ऑपरेटर से ऑपरेट होते हैं, या फियर या ग्रीड। बच्चे को या तो आपने डरा के काम कराया था कि ये नहीं करोगे तो ये नहीं मिलेगा, या आपने उसे लालच दिया था कि ये करोगे तो तुम्हें ये मिलेगा, टॉपर आओगे, फर्स्ट आओगे तो ये तुम्हें मिलेगा। क्या बड़े होने के बाद भी हम इन्हीं दो ऑपरेटर से काम नहीं कर रहे? मैं ये नहीं करूंगा तो मुझे ये नहीं मिलेगा, या तो डरा रहे हैं। स्कूल कॉलेज में भी वो कह रहे हैं कि भाई तुम्हारा इतना परसेंट अटेंडेंस नहीं होगा तो हम तुम्हें एग्जाम में नहीं बैठने देंगे। ये कॉलेज में कहा जा रहा है ना। तो इसका मतलब कि उम्र तो बढ़ गई, लेकिन ऑपरेटर अभी भी आपके वही दो हैं। कॉलेज आप शायद पढ़ने के लिए नहीं जा रहे, या उसके लिए मैं उसमें और डिटेल में जाऊंगा तो और बातें हो सकती हैं। दोनों तरफ से प्रॉब्लम है, शायद पढ़ाने के तरीके को लेकर के भी प्रॉब्लम हो सकती है, या बच्चे को पढ़ाई के लिए जो आपने बचपन से समझाया है कि पढ़ाई एक मीन्स है जिसके जरिए तुम्हें ये एंड मिलेगा, जो आपका चिराग था, आपकी गुड़िया थी, आप उसके लिए इतने हिंसक हो जाते हो, तो वो इस सिचुएशन पे आप पहुंचा रहे हो। और
तो आपके हिसाब से एज अ पेरेंट वो अपने बच्चों की मेंटल हेल्थ कैसे अच्छी रख सकते हैं?
हम्म
क्योंकि ये मेंटल हेल्थ में ही कंसिडर करेंगे।
बिल्कुल मेंटल हेल्थ के साथ साथ, जैसे मेंटल हेल्थ तो हमने एक टर्म दे दिया इस तरीके से, लेकिन इसके पीछे आप देख रहे हो कि कितना मतलब एक सीरीज ऑफ इवेंट्स है।
हम्म।
जैसे मैंने कहा कि बचपन से ही उसकी पूरी प्रोग्रामिंग और कंडीशनिंग वैसे हो रखी है, तो उस कंडीशनिंग को बदलने की जरूरत है कि जो एज ह्यूमंस हमारे अंदर जो यूनिकनेस है, आप उसको फ्लरिश होने का मौका दें, उसको ब्लूम होने का मौका दें। हम क्या करते हैं ना, जैसे हम सभी बचपन में कोई ना कोई हॉबी होती है, कोई गाना गा रहा होता है, कोई आर्टिस्ट बन रहा हो, कोई स्केचिंग कर रहा है, लेकिन बड़े होते कितने लोग उस हॉबी को परसू करते हैं?
हम्म।
हॉबी वो दबा दी जाती है। तो जो आपका नेचुरल था वो दबा दिया गया, ऊपर से आपको लेयर्स पहना दी गई कि बेटा समाज ये चाहता है तुम ऐसे रहो, ऐसे हंसो, ऐसे बोलो, ये वाला कोर्स करो, ये वाली नौकरी करो, ऐसी जिंदगी जियो।
हम्म।
तो अब तो ये मास्किंग है पूरी तरीके से। और आपको फिर इसमें फ्रस्ट्रेशन होती है कि नहीं होती है?
इसमें एज़ अ हुँ, होती है।
होती है, सबको होती
नहीं एज़ अ पेरेंट जैसे आपने यहाँ पे प्रॉब्लम्स बताई हैं कि ये, ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं।
हम्म।
बट एज़ अ पेरेंट बच्चों की मेंटल हेल्थ कैसे सही हो सकती है? सॉल्यूशन क्या है उस चीज़ का?
सोल्यूशन यही कि पहली बात तो आप प्रॉब्लम को एक्सेप्ट करें, बिकॉज़ किसी चीज़ का इलाज तब होता है ना जब बीमारी को आप एक्सेप्ट करें।
समझो। हुँ।
हम कई बार सीधा इलाज की तरफ भागते हैं कि इसका क्या इलाज है, जैसे बच्चे कहते हैं सर क्या कर लें, एक पॉइंट बता दो, ऐसे नहीं होता। पहले आप प्रॉब्लम को समझिए, उसके बाद इलाज की बात होती है। तो अगर प्रॉब्लम समझ आएगा तो इलाज पेरेंट्स खुद ही कर लेंगे। उसमें सबसे पहला तो तरीका यही कि आप अपने बच्चे से संवाद करिए, बातचीत करिए। उसकी जो ये वाली आदत है कि आपने उसको सामान दे दी, चीज़ें दे दी, फ़ोन दे दिया, घर दे दिया, कमरा दे दिया, गाड़ी दे दिया, आपको लगता है कि एज अ पेरेंट आपकी जिम्मेदारी पूरी हो गई। ये आप शायद ना भी दें, लेकिन बच्चे से अगर बातचीत करें, कम्युनिकेट करें, तो ये ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार वो स्कूल और कोचिंग की जिम्मेदारी समझ लेते हैं, पेरेंट्स ऐसी बातें करते हैं, हम आपको फीस पे करते हैं, ये तो आपकी जिम्मेदारी है, हमारे बच्चों को आप देखें। तो एज अ पेरेंट, पेरेंट बनना मतलब बहुत जिम्मेदारी का काम है। माता पिता वैसे बन जाना इट्स अ बायोलॉजिकल प्रोसेस, उसमें कोई बड़ी मेहनत नहीं है, बट सही मायने में पेरेंट बन पाना अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है कि आप, और ख़ास तौर से आज के समय में जहाँ पे इतना कुछ आपके पास है कंज्यूम करने के लिए, आप उससे कैसे उस बच्चे को बचा पाएंगे, कैसे उसको सही तरीके से गाइड कर पाएंगे, तो उसमें कम्युनिकेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जो आपके सवाल का जवाब है कि क्या पेरेंटिंग करें, पेरेंट्स क्या करें इसके लिए, उनकी पेरेंटिंग में क्या चीज़ होनी चाहिए, तो वो एक ऑनेस्ट कम्युनिकेशन होनी चाहिए बच्चे के साथ कि वो आपसे कुछ छिपाए ना। अगर आप उसको चुप कराना शुरू कर देंगे तो वो चुप ही हो जाएगा और फिर वो किसी और रास्ते पे निकल जाता है। तो जैसे हम जो ये फ्रेज यूज़ करते हैं ना, आई लव यू, इसमें आई ज़्यादा हावी होता है, लव कम होता है। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम कैसे नहीं करोगी, राइट। जब हिंदी अखबारों में वो लाइन आती है ना, प्रेमी ने प्रेमिका की चाकुओं से गोद कर हत्या की, अब लाइन लिखने वाले को शर्म तो आती नहीं, वो लिख देता है प्रेमी और प्रेमिका चाकुओं से गोद कर हत्या करेंगे। जो ये मेरा शब्द है ना, ये हिंसा का मूल है। अब आपको एक और झटका लग सकता है कि ये क्या हुआ, मेरा जो शब्द है ये हिंसा का मूल है। कैसे है? जैसे ही आप किसी चीज को मेरा कहते हो, उसी क्षण आपने किसी चीज को पराया कर दिया। और जहां मेरा होगा वहां मालकियत होगी, मालकियत होगी तो फिर क्या होगा, शोषण होगा। मालिक और गुलाम में प्यार होता है कभी? एक अगर मालिक है दूसरा गुलाम है, क्या संबंधों में नहीं है ये हमारे? एक मालिक बना हुआ दूसरा गुलाम बना हुआ, एक दूसरे को ऑपरेट कर रहा है, तुम ऐसे करो, तुम ऐसे पहनो, तुम ऐसे बातें करो। तो मालिक और गुलाम में कभी प्यार का संबंध नहीं हो सकता। तो मेरा पहली बात ये, जो उसको हम बहुत बोलते हैं, वो मुझे लेके बहुत पॉजिटिव हैं, यू नो, लड़कियां इस चीज़ को फ्लॉन्ट करती हैं कि अरे मेरे पतिदेव, मेरा बॉयफ्रेंड बहुत पॉजिटिव है, तो वही बॉयफ्रेंड फिर वो करामात करेगा जो न्यूज़ में आता है।
क्योंकि आप तो बनी है पोजीशन, सामान, और सामान फिर वो होगा भी, सजना है मुझे सजना के लिए, तो वो सामान बना भी रहा है आपको। फिर वहां से जब कहानी आगे शुरू होती तो मैट्रिमोनियल साइट पर भी पहुंचती है, वहां भी इतने फिट, इतने इंच, गोरा रंग, गृह कार्य दक्ष बहू है, पति चाहिए तो इतने डिजिट सैलरी वाला चाहिए। तो तुमने पूरा चक्र ही इंसान को सामान बनाने वाला कर दिया, तो फिर डाइवोर्स रेट भी वहां ऑल टाइम हाई होंगे। तो ये ये सारा चक्र कैसे चल रहा है, ये आपको फिर नजर आना शुरू हो जाता है। तो ये जो मेरा वाला मामला है, इसको बंद करना पड़ेगा। प्यार वाली आंखें सभी को समभाव से देखती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। जो हम अटैचमेंट और लव को डायमेट्रिकली ऑपोजिट बता रहे थे, तो अटैचमेंट में डिपेंडेंसी होगी ना, जिसके ऊपर आप डिपेंड हैं, अटैच्ड हैं, वो चला गया, दर्द दुख आ गया। लव में डिपेंडेंसी नहीं है, और लव करने वाला इंसान पहले अंदर से अमीर होना चाहिए। जिस भिखारी खोखलेपन की हम पहले बात कर रहे थे कि दो भिखारी मिल रहे तो वो लड़ेंगे ही। अगर आप अंदर से अमीर हैं ना, तो फिर आपको इस बात की चिंता भी नहीं होती कि अगर मैं दे रहा हूं तो सामने वाले से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। फिर आपको इसकी चिंता होती भी नहीं, क्योंकि आपका अंदर भरा हुआ है, ओवरफ्लो हो रहा है, ले जाओ भाई, ले जाना है तो ले जाओ, प्यार ले जाओ, वैलिडेशन जो तुम्हें चाहिए ले जाओ, ले जाओ तारीफ, वहां खोखलापन नहीं है। तो मेरा ये, जैसे ही आप हटाएंगे, जैसे आप देखो ये हिंसक कैसे है, जैसे कई बार लोग Social Media पे फ्लॉन्ट करते हैं कि मैं कुत्ते का बड़ा प्रेमी हूँ, I am a dog lover. तो वो कन्या जो है वो Instagram पे फोटो भी डाले कि वो अपनी बीएमडब्ल्यू में भी घुमा रही है, लेकिन उसी बंगले के सामने ठंड में एक गली का कुत्ता कूकू करते मर जाएगा और उसको फर्क नहीं पड़ेगा। मैं इसी की बात कर रहा था, मेरा हिंसा का मूल है, क्योंकि वो मेरा कुत्ता है। वो सेइंग भी है ना, क्या बोलते हैं, मेरा कुत्ता टॉमी, तुम्हारा कुत्ता कुत्ता वाली बात, Social Media, हाँ तो हाँ हाँ का कुत्ता, वही वाली बात।
ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੌਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
तो वहां कुत्ते से कहाँ प्यार है, मेरे से प्यार है। मेरा कुत्ता है तो वो मर्सिडीज में भी घूमेगा, बाहर वाला मर रहा है ना, तो वो हिंसा कौन कर रहा है? आप ही तो कर रहे हो। फिर आ जाओ उसी से ऑनर किलिंग पे भी। कोई जानवर कभी अपने बच्चे को मारता है क्या? इंसान मारता है ना। मेरा बेटा, मेरी ही बेटी तो थी वो, जब पैदा हुई थी, गुड़िया हुई है, चिराग, कुलदीपक सब था वो। तो जब तक उसने सामान के तौर पे बिहेव किया, जैसे मैंने मैंने गाड़ी खरीदी है, मैं सर्विस कराता हूं, मैं पेट्रोल भराता हूं, डीजल भराता हूं, मैं जहां चाहूंगा वहां जाएगी। वैसे ही जब तक मेरा बेटा मैं जो कहूंगा वो करेगा, मेरी बेटी जो मैं कहूंगा वो करेगी, वो डिग्री करेगी, वो नौकरी करेगी, वो जीवन जिएगी, तब तक तो आप बहुत प्रिय हैं। एक बार आप उस लाइन से हट के देखें, क्योंकि अभी तक के सारे आपके एक्शन उनके ईगो को मसाज दे रहे थे, तब तक तो फ्लॉन्ट करेंगे, अरे मेरा बेटा ये है, मेरी बेटी ने ये किया है। कई बार तो बड़ी शॉकिंग घटनाएं सुनने को मिलती है कि दो डॉक्टर्स हैं या दो ब्यूरोक्रेट्स हैं और उनके सो कॉल्ड संबंधों में शादियों में दिक्कतें आ रही हैं, क्योंकि वो सो कॉल्ड एक जाति या धर्म या इस तरह की बातों से नहीं बिलोंग करते। तो तुमने पढ़ाई भी करी है तो जैसे कहते हैं ना, पढ़े लिखे बेवकूफ, वो शायद पूरा विकास उनका नहीं हो पाया और वहां पर इस तरह की घटनाएं देखने को मिल रही।
तो मुझे लगता है कि अब लव क्या है वो समझ में थोड़ा आ रहा होगा, और ये रोजी कोजी बातें नहीं है। पहली बात तो लव एक दमदार आदमी कर सकता है, टुच्चा ही <laughs> उसके अंदर अगर हल्कापन है, टुच्चा इंसान है तो वो लव नहीं कर सकता। और ज़्यादातर जो कहानियाँ आपको नज़र आ रही हैं आसपास, यहाँ ये दूसरा वाला एग्जाम्पल है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि ये लव वाला इंसान सबको समभाव से देखेगा, उसको अपना कुत्ता भी प्रिय है और बाहर वाला भी है, जो कि एक छोटे बच्चे के अंदर होता है। वो बड़े बाप का बच्चा है, पैदा हुआ है, अब गाड़ी में बैठा हुआ है, लेकिन अगर रोड पे एक ठेले वाला जा रहा है और वो बाहर से ऐसे हाथ हिला रहे हैं तो बच्चा हिलाता है हाथ, उसको अभी नहीं पता ये कचरा नहीं डाला उसके पिता ने कि अरे तू तो बड़े बाप का बेटा है, तू उससे हाथ दिखा रहा है, उसको नहीं पड़ा। वो बच, मैंने इसीलिए कहा कि बच्चा प्योरेस्ट फॉर्म है उन सारी नेचुरल ट्रेट्स का जो भगवान हमें देते हैं। भगवान हमें फ्रीडम दे के भेजते हैं, ऊपर वाला भगवान बोल लो, जो चाहे बोल लो, कॉस्मिक कॉन्शियसनेस बोल लो आप, वो हमें फ्रीडम और जॉय दे के भेजते हैं। और हमारी दुर्गति देखो आप, जो हमें नेचुरली मिला था भर भर के कि ले जाओ फ्रीडम, ले जाओ खुशियां, हम उसी को पहले बंद करते हैं और फिर पूरी जिंदगी उसी के लिए भागते हैं कि ये करके खुशी मिलेगी। देख रहे हो अपना करप्शन हम इंसानों का। तो जो नेचुरल मिला था तुमने उसको दबा दिया। वो बच्चा जब दिखा रहा था उछाल उछाल के, तुमने कहा चुप रहो चुप रहो, बहुत बोलते हो, डिस्टर्ब करते हो, फिर वो चुप हो गया। फिर तुमने उसको कॉन्सेप्ट दे दिया जीवन के, जबकि वो नेचुरल फॉर्म था जीवन का। तुमने कॉन्सेप्ट दे दिया ये करके दसवीं करके खुशी मिलेगी, बारहवीं करके मिलेगी खुशी, ये वाले कोर्स में ग्रेजुएशन में एडमिशन हो गया खुशी मिलेगी, नहीं मिली खुशी, अभी भी पता नहीं कहाँ छुपी है वो खुशी। फिर नौकरी करके मिलेगी, फिर नौकरी है तो फिर शब्द ही से पता लग रहा है कितनी खुशी होगी। मैंने उस ब्लॉग में लिखा था J O B job, job आपके लिए जूस ऑफ ब्लड है या जॉय ऑफ बीइंग है। तो इस धरती पे ज्यादातर लोगों के लिए जॉब उनका जूस ऑफ ब्लड ही है, वो फ्राइडे का इंतजार कर रहा होता है, thank God it's Friday, T G I F, कि जाके मॉल में, अब है वो कुत्ता बेचारा, वो प्यार का पंचनामा में नहीं था भाई कुत्ता है ये, तो वही वाली चीज हो गई ना कि तुमको पांच दिन बांध के रखा, जाओ दो दिन जी लो अपनी जिंदगी, फिर आ जाना सोमवार को। और उसको लग रहा है मेरी यही तो यही जीवन है, इसके बियॉन्ड मैं जा कहाँ सकता हूँ। तो अभी जो एक कॉलोनियल हैंगओवर वाली बात करी थी ना, वो पॉवर्टी कॉन्शियसनेस अभी भी हिंदुस्तान में बहुत है कि नौकरी नहीं मिली तो क्या होगा। यार ये जो गाय बैल वो बाहर जानवर जीव जंतु घूम रहे हैं, ये जो अर्थ वॉर्म है, ये कोई करियर बना है इन्होंने रोटी खाने के लिए? वो भी जिंदा हैं, वो भी रह लेते हैं। तो एक इंसान के तौर पे इतना कमजोर क्यों समझते हो कि हम अपने लिए खाना और छत नहीं जुटा सकते? लेकिन हमारी पूरी एग्जिस्टेंस बचपन से पूरी प्रोग्रामिंग इसी के लिए कि कम से कम ये छत जुटाने लायक, रोटी खाने लायक हो जाए। माँ बाप की यही तो चिंता है, मेरे बाद इसका क्या होगा।
इतना वो इतन, जब ये चीज़ें होती हैं तो लिमिट भी कर लेता है इंसान कि मेरी लिमिट बस इतनी है कि मुझे इतना हो जाए तो बस काफ़ी है, इतना हो जाए बस, तो वो पॉसिबिलिटीज़ देख नहीं पाता और फिर उस वजह से।
हाँ बस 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 देख नहीं पाता।
आपके हिसाब से फिर खुश रहने का सही तरीका क्या है?
हाँ, खुश रहने का तरीका यही है कि जहां हो वहां रहो पूरी तरीके से। हम तो एब्सकॉन्ड माइंडेड रहते हैं ना, वो फिर बचपन में जब थे तो जहां थे वहां पूरी तरीके से थे।
हंस भी रहे हैं तो पूरी तरीके से, रो भी रहे हैं तो पूरी तरीके से। अब बड़े होते पे अंदर से रुलाई आ रही, बट हंसने का नाटक करना है। तो मुखौटे पहनने की ट्रेनिंग बचपन में दे दी थी, वो हमारी बढ़िया चल रही है। एक्टिंग के लिए मुखौटे की जरूरत होती है, लेकिन पूरी जिंदगी अगर एक्टिंग बन जाए तब मेंटल डिसऑर्डर, और नहीं होगा तो क्या होगा। अब गब्बर जो है वो घर पे भी आके अपने कहे कि कितने आदमी थे तो बीबी तो मारेगी ही ना उसे। तो जब रोल करना था तब रोल करो ना, पूरी जिंदगी को रोल क्यों बना लेते हो? माँ बाप से रियल बात हो पा रही है क्या? बहुत बातें होती ना, माँ बाप, एक बेटा बेटी अपने माँ बाप से क्या पूरी तरीके से खुल के बात कर पाते हैं क्या, जो उनका दुख दर्द है, और क्या वो सुनने को तैयार भी हैं क्या? लेकिन रोल दोनों अच्छे निभा रहे हैं, वो माँ बाप का और इधर बेटा बेटी का, दोनों आदर्श हैं बिल्कुल। बच्चे को पता है कि पिताजी के सामने कैसा चेहरा लेके जाना है, माँ के सामने कैसा लेके जाना है। ये कितनी बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है, जिसको हम सो कॉल्ड क्लोजेस्ट रिलेशनशिप कहते हैं, बिकॉज उन माता पिता की वजह से ही हमारा एग्जिस्टेंस है, उनके साथ भी हम रियल नहीं हो पा रहे, बाकी तो छोड़ दो आप। और यहां गलती दोनों पार्टी की है।
कि पेरेंट्स के साथ दोस्ती कैसे कर सकते हैं?
हाँ।
क्योंकि एक वो जनरेशन गैप लगता है कि हम कुछ बातें होती हैं जो हम नहीं बता पाते, तो क्या वो पॉसिबल है कि हम उनसे दोस्ती कर सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल पॉसिबल है। और एक्चुअली ये हमें लग रहा होता है जनरेशन गैप, आप थोड़ा सा गहराई से देखोगे तो सब वही स्क्रिप्ट जी रहे हैं। वो भी जब टीन एज में आए थे तो हमारे दादाजी से उनका भी रहा होगा, जैसे बच्चा जब टीन एज में आता है तो उसे लगता है कि मेरे बाप आप मुझे समझते नहीं यार, हैं, बहुत पीछे रह गए ये। तो उन्होंने भी अपने माँ बाप को ऐसे ही समझा था, ये मुझे नहीं समझ रहे, और हम भी शायद यही समझेंगे अपने वाले बच्चों की। तो जो मैं बार बार स्क्रिप्ट की बात कर रहा हूँ वो यही है कि अगर स्क्रिप्टेड लाइफ होगी तब वहां पे दिक्कत है पेरेंट्स और बच्चों के बीच में, क्योंकि ये जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज होता है। कई बार बच्चे को ये लग रहा होता है कि माता पिता मुझे शायद पूरा टाइम नहीं दे पा रहे, मुझे तैयारी के लिए और टाइम चाहिए, या उनको मेरे पोटेंशियल पे भरोसा नहीं है, you know, या बहुत तरह की बातें। तो इसमें पहली बात तो स्टूडेंट्स को, एस्पिरेंट्स को, पढ़ने वालों को ये समझना पड़ेगा कि देखो हर माँ बाप अपने बच्चे की बेहतरी ही चाहते हैं, लेकिन वो भी तो इंसान ही है, उनकी भी सोच लिमिटेड है। माँ बाप का मतलब ये नहीं कि वो सबसे ऊपर दर्जा हो गया, उनसे ऊपर कुछ नहीं है टाइप, वो भी एक इंसान है। एक नॉर्मल इंसान जो रोड पे घूम रहा है वो भी तो माँ बाप बन जाएगा किसी दिन। आप देख रहे हो बहुत ही बुरे हालात में। आप देखो बड़े शहरों में बहुत सारे जो माइग्रेंट लेबरर्स आते हैं, बच्चे बच्चियों जैसे होते हैं, बट उनके हाथ में भी एक छोटा बच्चा होता है। तो अब वो कहे नहीं मेरे माँ बाप आदर्श हैं, पहली बात तो उनको साथ होना नहीं चाहिए था इतनी कम उम्र में, अपनी छत का पता नहीं, एक और बच्चा उन्होंने पैदा कर दिया, उसका भविष्य भी खराब है।
तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि जो हम आइडियलिज्म में जीते हैं ना, उसकी जगह पर रियलिटी चेक बड़ा जरूरी है कि आप रियलिटी के साथ बात करिए। और एक तो पेरेंट्स को अपने बच्चे का इंस्टिंक्ट पता होना चाहिए कि उसका एप्टीट्यूड, एट्रीब्यूट, एटीट्यूड कैसा है, वो किस तरह के फील्ड में जाकर के बेहतर कर सकता है, जिसकी शुरुआत अगेन बचपन से ही होगी। जो मैंने कहा कम्युनिकेशन, अगर आप लगातार कम्युनिकेट कर रहे हैं तो बच्चे जिस चीज़ में बेहतर है, वो चाहे स्पोर्ट्स में बेहतर है, किसी हॉबी में बेहतर है या पढ़ाई लिखाई में बेहतर है, तब वो कर पाएगा। अदरवाइज तो फिर वहां पे दिक्कत आएगी। तो कम्युनिकेशन बहुत मस्ट है। और बच्चों को ये समझना है कि भाई माँ बाप दुश्मन नहीं है, वो सिर्फ आपसे ये चाहते हैं कि उनके बिना आपका जीवन बेहतर चले। उनको यही डर होता है मिडिल क्लास का कि मेरे बाद इसका क्या होगा। तो अगर आप वो कॉन्फिडेंस अपने रिजल्ट से, अपने काम से उन्हें दे पाते हैं ना, तो वो फिर वो परेशान नहीं होंगे। तो इस बात को समझना है और उनके हर बात को लेकर के बड़ा नेगेटिव होने की जरूरत नहीं है, उसका भाव समझना है। अब हो सकता है बच्चे कहते हैं सर माँ बाप बहुत चिल्लाते हैं, पिताजी ये करते हैं वो करते हैं, यार जो भी कर रहे हैं उनका क्रक्स समझो आप। एक माँ बाप का यही दर्द है कि मेरे बिना इसका क्या होगा। तो अगर आपने वो कॉन्फिडेंस दे दिया तो फिर ये दिक्कत वहां पे नहीं आएगी। और दूसरी बात, माँ बाप का भी अपना दायरा होता है सोचने का। जैसे कई बार बच्चे कहते हैं ना पिताजी चाहते हैं ये वाली नौकरी कर लेना, तो कर लो ना। अगर आपका ड्रीम बड़ा है, जैसे हम सुभाष चंद्र बोस जी का एग्जाम्पल ले सकते हैं यहाँ पे, कि जब वो, अ, इसमें आंदोलन में कूदने वाले थे तो उनके पिताजी ने आईसीएस चाहते थे उनको बनाने। उस समय आईएएस नहीं होता था, आईसीएस होता था। तो आईसीएस का एग्जाम उन्होंने दिया और इंडियन होने के नाते सुभाष चंद्र बोस की चौथी रैंक आई थी, तीन अंग्रेजों की थी। लेकिन जब उनके पास कलेक्टर का ऑफर लेटर आया तो पिताजी के सामने उन्होंने फाड़ के फेंक दिया। तो पिताजी ने कहा क्यों किया ऐसा? तो उन्होंने वही बात कही कि जब मुझे पूरे देश वालों का, देशवासियों का विश्वास जीतना है, जब मैं इस मिशन पे जा रहा हूं, तो अगर मैं अपने पिता का विश्वास नहीं जीत सकता तो मैं देशवासियों का विश्वास कैसे जीतूंगा? कहीं आप ये ना मान लें कि आईसीएस की परीक्षा बहुत मुश्किल है इसलिए मैं उससे पीछा छुड़ा रहा हूं। मैं कलेक्ट्री करने के लिए आईएस, आईसीएस की परीक्षा पास नहीं किया था, आपका विश्वास जीतने के लिए किया था। तो मैं वही कह रहा हूं कि पेरेंट्स के अगर अपने एक दायरे हैं तो आप उस दायरे को अचीव कर लीजिए। आपको लग रहा है कि आपका बड़ा पोटेंशियल है, उसको पहले स्टेप मान के चलें। जैसे बहुत सारे बच्चे एसएससी में सेलेक्ट होते हैं, वो फिर यूपीएससी के लिए भी जाते हैं। आप आज क्लर्क सेलेक्ट हो रहे हो, आप हो सकता है आगे जाके आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर बनो, तो शायद उनका वो डर खत्म हो जाएगा कि हाँ अब ये कम से कम अपने लायक हो गया। और हमारे पास बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जो हमारे प्लेटफॉर्म से पढ़े हैं, बहुत सारे बच्चों ने इंटरव्यू दिए हैं, बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास से उठ करके, और इस तरीके से उन्होंने चीज़ों को अचीव किया है।
तो सर कॉन्फिडेंस गेन करने के कोई तीन टिप्स आप देना चाहो?
सो, अगर मैं पहले टिप की बात करूं तो एक ऑनेस्ट रिलेशनशिप विद योरसेल्फ, जिसको हम कहते हैं रियलिटी चेक, क्योंकि कई बार हमारा जो परसेप्शन हमारे बारे में होता है वो दूसरों के द्वारा दिया गया होता है। तो आप अपने आप से जितने ज़्यादा ईमानदार हो पाएंगे उतना बेहतर अपने आप को जान पाएंगे। जानने के बाद जो कमियां हैं, कमियां हम सभी में होती हैं, उन कमियों को एक्सेप्ट करना और उनके ऊपर काम करना, और जब उनके ऊपर आप लगातार काम करेंगे तो कॉन्फिडेंस आपका फाइनल प्रोडक्ट ही है। कॉन्फिडेंस हमारा लूज तभी होता है जब हम हैं अंदर से कुछ और और बाहर दिखाने की कोशिश कुछ और कर रहे हैं, और ऐसी मास्किंग बहुत तेजी से उड़ जाती है। इसीलिए आप ऑब्जर्व भी करोगे कि बड़े-बड़े लोगों को अगर उनकी बॉडी लैंग्वेज हम देखें, जैसे हमारे पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम, वो आपको कभी चौड़ में नहीं दिखाई देंगे। हमेशा ज्ञानी आदमी झुका हुआ नजर आएगा, क्योंकि आपका ज्ञान जैसे जैसे बढ़ता है आपको ये समझ आता है कि मुझे तो बहुत कुछ नहीं आता अभी, तो आप ऑटोमेटिकली हम्बल होते हैं। वहीं पे आप जाहिलों को देखेंगे उनके अंदर अकड़ बहुत होती है। तो कॉन्फिडेंस को कभी भी मिसकंस्ट्रू मत करें कि आप चौड़ में खड़े हो तो ये कॉन्फिडेंस है। ऐसे कॉन्फिडेंस एस एस बीज के अंदर अच्छे अच्छे इंटरव्यू में एक मिनट में उतार दिए जाते हैं। मैंने भी कई बार स्ट्रेस इंटरव्यू लिया है तो बच्चे आंख लाल करके भी गए हुए हैं। तो ये कॉन्फिडेंस का कई बार मिसकंस्ट्रू, मिसकंस्ट्रूड नोशन होता है कि इसका मतलब कि आप चौड़ में रहिए, ऐसा नहीं होता। आप जैसे ही रियलिटी चेक करेंगे तो अपनी कमियां पता लगेंगी और कमियों को पता करने के बाद उन पर काम करना है। ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक ये भी है, कमी को छुपाने में पूरी जिंदगी निकल जाती है, लोगों को ना पता लगे मेरे अंदर ये प्रॉब्लम है, उसमें उस छुपाने में आप पूरी एनर्जी लगा रहे हैं, बट उससे कम एनर्जी शायद उस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट करके उस पर काम करने में लगती। तो एक्सेप्टेंस, लव में भी एक्सेप्टेंस फर्स्ट स्टेज है। जैसा है वैसे पहले एक्सेप्ट करो, पहले से उसको ऑपरेट ना करने लग जाओ।
हम्म। ठीक है। तो गवर्नमेंट एग्जाम्स की इंग्लिश में कोई एक ऐसा पॉइंट बताइए जिस जो चीज़ उनको नहीं करनी चाहिए।
सो, अगर हम तीन टिप्स की बात करें तो तीन एरियाज हमारे हर पेपर में पूछते हैं, ग्रामर, वोकेबलरी, कॉम्प्रिहेंशन। ग्रामर में जो काम आपको नहीं करना वो रूल्स को रटना नहीं है, because grammar is nothing but the mathematics of language. और जब मैथमेटिक्स है इसका मतलब लॉजिकल है, कंसेप्चुअल है। कॉन्सेप्ट को समझेंगे तो फिर रूल रटने की दिक्कत नहीं होगी। दूसरा, वोकेबलरी की अगर हम बात करें तो जो कॉमन मिस्टेक होती है, लोगों को लगता है कि वोकैब की हिंदी मीनिंग रट लो। No paper is asking Hindi meaning of any of these words. और दूसरी गलती करते हैं वो सिनोनिम की लिस्ट रट रहे हैं। तो स्कूल का एग्जाम नहीं, कोई नहीं पूछता कि इस वर्ड के चार पर्यायवाची लिखो। आपको वहां पे ये दिमाग चाहिए कि भाई इन चार सिमिलर वर्ड्स में डिफरेंस क्या है। तो your focus should be on differentiating synonymous words, जिसके टेक्निकल पैरामीटर्स होते हैं, कॉनोटेशन, कॉलोकेशन, कॉन्टेक्स्ट। जैसे बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल, मैसेकर, जेनोसाइड, कार्नेज, तीनों का मतलब नरसंहार है। एक मासूम बच्चा रट लेगा तीनों नरसंहार है, तो तीनों अलग अलग है। मैसेकर है जलियांवाला बाग हत्याकांड, डेलिबरेट एंड इनडिस्क्रिमिनेट किलिंग। जेनोसाइड है 1984 Sikh genocide, a planned killing of a particular community, ethnic cleansing what we call, and carnage is a war killings like Russia Ukraine war, or accidental killings, plane crash, train crash. So this is something what you need to do in vocabulary. Do not mug up synonymous words, try to differentiate them so that you could perform better in vocabulary, uh, vocab-based questions like fillers and cloze test. And as far as comprehension is concerned, समझ, कॉम्प्रिहेंशन का मतलब अंडरस्टैंडिंग होती है। जब आपको सेंटेंस स्ट्रक्चर की समझ होगी जो कि ग्रामर के फंडामेंटल से होगी और वोकेबलरी के यूसेज की समझ होगी, तो भाषा अपने आप बेहतर तरीके से समझ में आती है। तो ये डायनेमिक्स हमें समझना है कि तीनों एरियाज को हम बराबर वेटेज दें, and there are they are interconnected as well. If someone is saying कि मेरी ग्रामर अच्छी, वोकैब अच्छी नहीं, तो इसका मतलब बड़ा मासूम है। इंग्लिश या तो अच्छी होती है या नहीं होती है, एज सिंपल एज that.
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जो बैंकिंग एग्जाम्स होते हैं उनको क्रैक करने का सही तरीका क्या है?
बैंकिंग एग्जाम्स और एसएससी एग्जाम्स का अगर हम डिफरेंशिएशन करें, बिकॉज ये गवर्नमेंट सेक्टर के एग्जाम्स हैं, तो डिफिकल्टी लेवल में बैंकिंग एग्जाम्स एसएससी से थोड़े ऊपर आते हैं। और दूसरी बात यहाँ पे कि लैंग्वेज का अगर आपको एक्सपोजर अच्छा है तो आप बैंकिंग एग्जाम्स आसानी से क्लियर कर सकते हैं। एक्सपोजर का मतलब if you are watching, listening, reading English for 45 minutes to 1 hour daily basis पे, तो शायद आप बहुत अच्छे तरीके से पेपर को निकाल सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे वोकेबलरी और कॉम्प्रिहेंशन का यूसेज थोड़ा ज़्यादा होता है। और ये माना जाता है कि ग्रामर आपको आती है, बट हम पढ़ाते हैं, हमें पता है कि बच्चों को नहीं आती, तो वो हम बैच के अंदर पढ़ाते ही पढ़ाते हैं, बट इसका लेवल थोड़ा सा हाई है। और साथ ही साथ जो चीज़ अलग बनाती है इसको एसएससी से, वो इंटरव्यू और जीडी का भी सेक्शन है। तो इंग्लिश जब आप कंज्यूम करते हैं पढ़ने, सुनने और देखने में, तो वो आपको इंटरव्यू और जीडी के लिए भी प्रिपेयर करती है। And other than that you have to work on your communication skill as well, for because you are suppose to face interviews and GDs. So bank के जो एग्जाम्स हैं उनको क्लियर करना बहुत ईजी है। आप एस बी आई पी ओ भी बनेंगे, बैंक पीओ भी बनेंगे और R B I grade B officer भी बन सकते हैं, प्रोवाइडेड दैट राइट गाइडेंस आपको चाहिए कि जो उन एग्जाम्स की ज़रूरत है, अगर आप वो कर रहे हैं तो you can easily crack these exams.
तो सर आपके हिसाब से क्या हम सबको खुश रख सकते हैं?
देखो, सबको खुश करना जो है ना वो पॉसिबल है नहीं। जैसे अगर आपके साथ चार लोग हैं, या हम अगर घर में भी एग्जाम्पल ले लेते हैं, माँ बाप, भाई बहन, ये दोस्त, वो दोस्त, समवन स्पेशल, तो सबके लिए हम अलग अलग चेहरे लेके चलते हैं, क्योंकि हमें पता है कि अच्छा वो इससे अपीज होंगे, खुश होंगे। और उस अपीजमेंट की प्रक्रिया में आप पूरे दिन मास्क लगा के रहते हैं। और वही बात कि हम जिंदा लोग हैं, कितनी देर आप मास्क लगाओगे? मास्क लगाओगे तो अंदर फिर सफोकेशन और फ्रस्ट्रेशन शुरू हो जाती है। तो आप ही सोर्स हैं, और आप अगर वो सोर्स धीरे धीरे अंदर ही अंदर कुड़ रहा है, मर रहा है, फ्रस्ट्रेट हो रहा है, तो वो खुश कहाँ से रख पाएगा? अंदर दर्द है, वो दांत दिखा रहा है। तो इसका सीधा और बहुत ही सिंपल सा तरीका ये है कि जैसे कहते हैं ना कि सूरज जब उगता है तो ये नहीं कहता कि मैं उग गया, आओ प्रकाश ले लो, लाइट ले लो, जिसको लेना वो ले लेता है। इसलिए अपनी चिंता कर लो पहले, अपने आप को अगर आप खुश रख पा रहे हो, जो भी आप काम कर रहे हो आप ही कर रहे हो, आपसे करवाया नहीं जा रहा। क्योंकि जनरली हमारी कहानी ये होती है कि मैं हूं कुछ और, कर कुछ और रहा हूं, करना कुछ और चाहता हूं और करवाया कुछ और जा रहा है। तो जीवन रूपी गाड़ी के चार पहिए चार दिशाओं में है, गाड़ी आगे कभी नहीं बढ़ती है। आप चाहे जितना भी एक्सीलेटर दबाइए, बस वियर और टीयर ही होगा। तो हमारी जिंदगी ऐसी ही है। अब जो चार पहिए ना वो वही हो गए, चार लोगों को खुश करने में, तो आप तो आगे बढ़ ही नहीं रहे।
उस प्रक्रिया के अंदर। आप आगे बढ़ जाओगे, जिसको खुशी लेनी है वो ले लेगा, उसकी कोई चिंता करनी नहीं। और कई बार लोग इसको मिसकंस्ट्रू करते हैं कि सेल्फिश हो गया। अरे सेल्फिश का मतलब स्वार्थी होता है, स्व का अर्थ समझने वाला। जैसे विद्यार्थी का मतलब विद्या की अर्थी निकालने वाला नहीं, राम नाम सत्य है। तो स्वार्थी का मतलब स्व का अर्थ समझने वाला। It's not a negative word. If you do not understand your self worth, आप उस चीज को बाहर कैसे दे सकते हो सामने वाले तक? आप खुद की इज्जत नहीं करते, किसी और को इज्जत नहीं दे सकते। खुद को प्यार नहीं करते, किसी और को प्यार नहीं कर सकते। खुद पे भरोसा नहीं करते, किसी और पे भरोसा नहीं कर सकते। हम धोखेबाज किसको बोलते हैं? जब कोई आपसे वादा करे और वो वादा तोड़ दे। हम भी सुबह अपने आप से कुछ वादा करते हैं ना कि आज मैं ये नहीं करूंगा या नहीं करूंगी, शाम तक वो वादा तोड़ देते हैं। और ये एक दिन की बात नहीं है, सालों साल से यही चल रहा है। तो आज अगर हम डिफिडेंट फील करते हैं, कॉन्फिडेंट फील नहीं करते, तो उसके पीछे यही है जो अपने द्वारा भी हम अपना ही भरोसा खो चुके हैं कि मुझसे तो ना हो पाएगा। तो इसके पीछे की पूरी पूरा चक्र यही है। तो इसीलिए पूरी तरीके से पहले खुद को एनरिच करिए, खुद को सॉलिड बनाएंगे ना तो पेरेंट्स, रिश्तेदार, दोस्त, यार सब, अरे दूर दूर के लोग रिश्ते बनाने लग जाते हैं। अरे पता है मेरे मामा का, चाचा का ये और वो, और वहीं आप नालायक हो तो घर वाले नहीं दिखाते उस बेटे को, हाँ या ना, वो घर में ही पड़ा रहता है, उसका परिचय नहीं कराते। तो यही जीवन की सच्चाई है। यस सर ना।
आपके हिसाब से इमोशनल इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है?
इमोशनल इंटेलिजेंस अगर हम थोड़ा एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये टर्म नाइन्टीज में आया था और पहली बार इसका इस्तेमाल अमेरिकन आर्मी के अंदर किया गया था कि उनकी रिक्रूटमेंट में हम इमोशनल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करेंगे। तो अब तो ये टर्म जो है बहुत नॉर्मल है। मैं थोड़ा अगर नॉर्मल सेंस में बात करूं तो जो हमारा ब्रेन है ना, वो लेफ्ट ब्रेन और राइट ब्रेन जिसको हम बोलते हैं, तो एक हिस्सा जो है वो हमारे आईक्यू के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, यानी logical reasoning, rational thinking, this and that, और एक पार्ट जो वो हमारे इमेजिनेशन, क्रिएटिविटी, इसके लिए होता है। और इस हिसाब से हम पर्सनालिटी भी डिसाइड करते हैं कि अच्छा ये इंसान इस तरह के काम के लिए अच्छा है, ये इसके लिए अच्छा है। तो एक हो गया आईक्यू और दूसरा हो गया ईक्यू। तो ईक्यू पर्टिकुलरली आपका इमोशनल साइड है, और इमोशन जो है वही आपके इमेजिनेशन को जन्म देता है, राइट। और इमेजिनेशन को कई बार नॉलेज से भी बड़ा उच्च स्थान मिला है, बड़े बड़े लोगों की सेइंग्स भी हैं इसको लेकर के कि इमेजिनेशन से ही तो नई चीजें निकलती हैं, अदरवाइज जो पहले था जीवन वही रह जाता। तो इमेजिनेशन का इसीलिए इमेजिनेशन नॉलेज के लिए रास्ता बनाता है। अगर कोई इमेजिन नहीं करता तो शायद उसकी दिशा में आगे नहीं बढ़ता, और हमारी जिंदगी जिस रूप में आज हम हैं उस रूप में हम आगे नहीं आते। तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। और फिर एक टर्म और आता है, that is called spiritual quotient, what we call S Q. So someone who has the ability to utilize both part of the brain in a very harmonious fashion, left brain and right brain both, that person will have spiritual intelligence or spiritual quotient. So जिनको आप देखते हैं जीवन में काफी सफल, चाहे वो कोई एंटरप्रेन्योर है, कोई आर्टिस्ट है, किसी भी फील्ड के अंदर आप जनरली पाएंगे कि they have fantastic S Q. एक लीडरशिप के लीडर वाले रोल के अंदर, जिसके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी है, वो ब्रेन के दोनों पार्ट अच्छे तरीके से इस्तेमाल करता है।
जैसे एम्प्लॉय के तौर पे अगर आप सिर्फ आईक्यू दिखा रहे हैं, ऑब्जेक्टिविटी, ये काम कर लो अच्छा हो गया, हो गया, हो गया। पहले सिलेक्शन प्रोसेस में यही होता था, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपका आईक्यू टेस्ट करता है। लेकिन वहीं जब आप यूपीएससी में जाते हैं वहां एसे लिखाया जाता है, वहां इंटरव्यूज होते हैं। वो क्यों होते हैं? क्योंकि वहां अब आपकी ऑब्जेक्टिविटी के साथ साथ वो आपकी सब्जेक्टिविटी भी देखते हैं। आप बात करिए डिफेंस फोर्सेस की, जो आर्मी ऑफिसर्स हैं, एसएसबी होती है, फोर टू फाइव डेज क्यों होती है? रिटन पेपर के ऊपर क्यों नहीं सेलेक्ट कर लेते? Because you have to deal with the situation in real time. वहां आपको डिसीजन लेना पड़ेगा, वहां किताबी बातों से काम नहीं चलेगा। एक मेजर को डिसीजन लेना है तो लेना है, तो उसको सिचुएशन को फेस करना पड़ेगा। तो इसीलिए इन टेस्ट के अंदर इंटरव्यू और जो जीडीज या पर्सनालिटी टेस्ट होते हैं या डिस्क्रिप्टिव राइटिंग होती है, this simply reflects that what kind of person you are. Writing a paper and clearing a paper is not a big deal at all, because there is a certain syllabus, you can easily prepare that, you can excel in that examination. But the kind of job profile you are, you know, uh, applying for, उस जॉब की रिक्वायरमेंट है कि आप इंसान कैसे हैं। तो वहां पे आ जाती है हमारी सब्जेक्टिविटी कि भाई, और वहां इमोशनल इंटेलिजेंस आपका चेक होता है। इसीलिए मैं ये कहता भी हूँ इंटरव्यूज के लेक्चर्स में भी कि there is nothing wrong और right in any interview answer, but whatever you say in the answer of that question that simply reflects that what kind of person you are. तो आप बता रहे होते हैं कि आप कौन हैं, उसमें कोई सही गलत की बात नहीं।
सर, बचपन से लड़कों को ये सिखाया जाता है कि आपको वीकनेस नहीं दिखानी है, स्ट्रांग बनना है और लड़के तो रोते नहीं हैं।
हम्म। आ, ये अगेन एक फ्लॉड कंडीशनिंग है कि बच्चों को स्ट्रांग होना है। जैसे कई बार ये स्टेटिस्टिक्स आते हैं कि पुरुषों को हार्ट अटैक ज़्यादा आते हैं, तो अगेन जिस तरह का इमोशन है उसको जाहिर कर लीजिए, बिकॉज कोई भी इमोशन एनर्जी इन मोशन है। अगर आप अभी नाराज हैं तो ऐसा नहीं कि पूरे समय नाराज रहेंगे, थोड़े समय के लिए होते हैं। रोना आ रहा है, रो लो ना थोड़े समय, it's a normal human emotion. But जो चीज़ ऑर्गेनिकली आपके अंदर से बाहर आ रही है, अगर आप उसको दबाएंगे तो वो ज़्यादा खतरनाक है, बिकॉज किसी चीज़ को दबाओगे तो फिर उसमें फिर वही पुरुष हिंसक भी होते हैं, आप वो भी तो मानोगे जिसको बताया गया है स्ट्रांग, तो क्योंकि उसने दबाया, उसे दबाया बहुत है उसने अपने अंदर, जब उसको मौका मिलता है तो वो फूटता भी बहुत तेज है। तो इसीलिए जितना आप नेचुरल होने के करीब रहेंगे उतना बेहतर रहेगा। ऊपर से जितना इम्पोजिशन होगा वो दिक्कत पैदा करेगा।
सर, इंग्लिश बोलना कैसे सीख सकते हैं?
इंग्लिश बोलना कैसे सीखें? सबसे पहला काम तो उसके लिए इंग्लिश बोलनी पड़ेगी। हम इंग्लिश स्पीकिंग के कंटेंट को पढ़ करके या टेम्पलेट रट करके स्पीकिंग नहीं करेंगे। दूसरी बात, जो दूसरा टिप है वो ये कि जो स्टैंडर्ड स्पीकिंग है, जैसे आप ऑल इंडिया रेडियो की न्यूज सुन सकते हैं, जो हमारे इंग्लिश न्यूज चैनल्स हैं, बिजनेस न्यूज चैनल्स हैं, उन न्यूज रीडर्स को सुनिए आप, और सुनने के बाद इमिटेट करिए। इमिटेशन में आपको ध्यान क्या क्या रखना, वो बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। Pronunciation, diction, vocal intonation, vocal energy, voice modulation, projection of voice. These are the technical aspects of speaking. And while you are imitating standard speakers, you will learn these things. And again, third thing is, आपको ये समझना जरूर चाहिए कि मैं किसके लिए स्पीकिंग सीख रहा हूँ, because in different setups you need different kind of skills in speaking, and it's not limited just with English, for any, uh, you know language for that matter. तो अगर आप एक जीडी में बैठे हैं तो वहाँ स्पीकिंग के स्किल्स अलग होगी, इंटरव्यूज में अलग होगी, कॉन्वर्सेशन अलग है, फॉर्मल इनफॉर्मल अलग है, पब्लिक स्पीकिंग है, that is a different ball game all together. So इन तीन बातों का ध्यान रखें तो आपको बात बहुत आसानी से आप इस स्किल को बेहतर कर सकते हैं। सबसे पहली बात फिर से एक quick repetition, first thing, start speaking, don't read content on speaking. Second thing is start imitating standard speakers, start listening and watching programs on news channels. All India Radio news आप सुन सकते हैं, बिजनेस न्यूज चैनल को सुन सकते हैं। और तीसरी बात, जब आप इमिटेट कर रहे हैं then start observing pronunciation, diction, vocal intonation, vocal energy, voice modulation, projection of voice. अगर आप इन चीजों पे मास्टर करेंगे then you become a good speaker. और शायद जो नेटिव स्पीकर्स हैं आप उनके पास आते हैं, बिकॉज बहुत सारे लोग जो स्पीकिंग करते हैं उनकी प्रोनाउंसिएशन बहुत गड़बड़ है। जैसे पेन और पेन समझ नहीं आता, मैंने बहुत बार स्टूडेंट्स को दिया है मुझे पेन दे दो, मैं पेन लेके नहीं आया। भैया पेन दर्द होता है, दर्द चाहिए तो मैं पेन होता है वो। तो ये जो एमटीआई है, मदर टंग इन्फ्लुएंस है, पंजाब से आते हैं bullet, petrol, that is bullet, that is petrol. Bihar, Bengal, Orissa से आते हो तो ब भ हो जाता है, नर्वस हो गए थे, मैं सड़क पे जा रहा था मेरे को पकड़ लिया, र और ड़ में दिक्कत आती है। तो ये जो प्रॉब्लम है वो इंग्लिश में भी निकल के आती है। और आप बड़े-बड़े लोगों को देखेंगे कि आ, वो बड़े-बड़े पदों पे भी पहुंच गए, बट शायद ये चीज आप देखेंगे उनके अंदर से निकल नहीं पाती है। इवन राष्ट्रपति और प्रधानमंत्रियों के अंदर भी हमारे जिस राज्य से वो आते हैं, बड़े विद्वान हैं, पढ़े लिखे हैं, बट ये चीज नहीं निकलती बिकॉज ये बहुत डीप डाउन होती है। बचपन से जहां पैदा हुए हैं, पले बढ़े हैं, वही कानों में पड़ा है। और स्पीकिंग से ज्यादा लिसनिंग इंपॉर्टेंट है, इस बात को पहले समझना है। Because in any language there are four things we can do: reading, writing, listening and speaking, and these four are interconnected. अगर आप बेहतर रीड करते हैं तो आप राइटर के तौर पर बेहतर हो पाते हैं, बिकॉज अलग अलग तरह के सेंटेंस स्ट्रक्चर, वोकैबुलरी चॉइसेस ये आपको समझ आती है। और स्पीकिंग के अंदर लिसनिंग का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। जैसे बहुत बार वीडियोज वायरल होते हैं, ये हमारे ट्रैवल गाइड्स होते हैं, वो कई तरह की भाषाएं बोलते हैं जबकि उनकी फॉर्मल एजुकेशन नहीं हो रखी है। राजस्थान में आप देखोगे तो उन्होंने कहाँ से इमिटेट, वो इमिटेट ही किया है कि आपकी प्रोनाउंसिएशन बेहतर हो। तो यही है स्पीकिंग से संबंधित ज्ञान।
नेगेटिव सेल्फ टॉक कितना हार्मफुल हो सकता है एक स्टूडेंट के लिए?
नेगेटिव सेल्फ टॉक किसी के लिए भी हार्मफुल हो सकता है, स्टूडेंट के लिए भी होता है, किसी भी इंसान के लिए भी हो सकता है। और उसके पीछे जो कारण हैं वो यही है कि जब आप अपने आप से अनजान होते हैं, अपने पोटेंशियल के बारे में आपको नहीं पता होता। और हम ये ऑब्जर्व भी करेंगे कि जिंदगी में अपने आप को हम ज्यादातर समय दूसरों के चश्मों से देखते हैं। अब जैसे मेरा ये दोस्त मेरे बारे में क्या सोचता है, या मेरे माता पिता क्या सोचते हैं, या मेरे रिश्तेदार क्या सोचते हैं, तो कई बार उनके इंप्रेशन को ही, उनके एस्टिमेशन को हम अपनी इमेज बना लेते हैं कि मैं ऐसा ही हूँ।
क्योंकि इंसान के तौर पे हमें पता है कि हम अपने बहुत सारे पत्ते किसी से नहीं खोलते, हाँ या ना? तो शायद जो आपके क्लोजेस्ट वन है वो भी आपके कुछ एस्पेक्ट के बारे में तो नहीं जानते, वो बहुत ही प्राइवेट चीज है। पेरेंट्स भी नहीं जानते, शायद वो क्लोजेस्ट हैं लेकिन वो भी नहीं जानते। अगर बच्चा घर से बाहर निकल चुका है, पांच साल से बाहर रह रहा है, प्रिपरेशन कर रहा है, तो माँ बाप उससे नहीं मिल रहे। अब उनका वो दीपक अब वैसा है वैसा नहीं है उनको नहीं पता, वो दीपक में बदलाव भी आ चुका है, लेकिन दीपक शायद माँ बाप के सामने फिर वही मुखौटे वाला चेहरा लेके चला जाएगा। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि दूसरों की जो इमेजिंग है आपके बारे में उसको अपनी रियलिटी ना माने। बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल, सपोज आपकी पिक्चर बनाने के लिए दस रंग चाहिए, लेकिन जो आपकी पिक्चर बना रहा है उसके पास हैं ही पांच रंग। उन पांच रंगों से ही तो बनाएगा, क्योंकि आपने शायद उसको वही पांच रंग अलाउ किया हुआ है जानने के लिए आपके बारे में, बाकी आपने रंग छुपाए हुए हैं, या शायद उसके पास हैं ही उतने रंग। अब ये आपकी गलती होगी कि उसके द्वारा बनाए गए पिक्चर को आप अपनी रियलिटी मान लें, वो उसका प्रोजेक्शन है। हमें दस लोग दस तरीके से देख सकते हैं, दस तरीके से हमारे बारे में राय व्यक्त कर सकते हैं, लेकिन हम हैं नहीं वो दस, वो उनका अपना प्रोजेक्शन है, जितनी उनकी समझ है, जितनी अंडरस्टैंडिंग है, उस हिसाब से लोग राय रखते हैं। तो इसीलिए एक सिंपल टिप है इस चीज के लिए कि be hundred percent honest with yourself, hundred percent अपने साथ हंड्रेड परसेंट ईमानदार रहिए। और ईमानदार जब आप रहेंगे तो फिर जो कमियां होंगी उनको आप दूर करेंगे। दूसरे के साथ कितना रहना वो आपकी कॉल है, भाई ये पर्सन के साथ मुझे एट्टी परसेंट रहना है, इसके साथ सेवेंटी परसेंट रहना है, बट अपने आप के साथ बेईमानी क्यों? तो अपने साथ अगर हम ईमानदार रहेंगे तो ये नेगेटिव सेल्फ टॉक की जो प्रॉब्लम है ये धीरे धीरे दूर होती जाएगी। कहना आसान है, करना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि नई चीज होगी ये हमारे लिए। हम तो लगातार प्रोजेक्शन पे ही चलते हैं और हम अपनी भी इमेज इसीलिए बनाते हैं। सो कॉल्ड पर्सनैलिटी का कॉन्सेप्ट ही ऐसा है, एटीट्यूड दिखा रहा है, एटीट्यूड दिखा रही है, तो वो पूरा प्रोजेक्शन बनाया ही इसीलिए जाता है कि लोग मुझे परसीव ऐसे करें। तो लोग भी फिर परसीव करते हैं तो फिर अंदर दर्द होता है कि लोग ऐसे क्यों समझ रहे हैं, मेरे माँ बाप ही मुझे नहीं समझ पा रहे, मेरे में ये पोटेंशियल है, ठीक है एग्जाम क्लियर नहीं हुआ बट हूं मैं काबिल, बट वो नहीं मानेंगे। तो दुनिया तो फिर अलग तरीके से ही देखती है। आप ईमानदार रहेंगे तो फिर धीरे धीरे सब कुछ सेटल हो जाता
अच्छा सर, जब आपको पता चला कि आपके एक स्टूडेंट हैं जो फिफ्टी ईयर ओल्ड हैं और वो एक गवर्नमेंट टीचर हैं और वो आपसे पढ़ रहे हैं, तो जब आपको पता चला तो कैसी फीलिंग थी?
है। फीलिंग डेफिनेटली अच्छी थी और मैंने उनसे भी पूछा कि सर आप उम्र में भी बड़े हैं, आप खुद गवर्नमेंट टीचर हैं, और आ, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस, क्यों जुड़े आप, कैसे पता लगा?
हम्म।
तो उन्होंने जो बात मुझे कही वो आई थिंक मैंने लिंक्डइन पे पोस्ट में भी शेयर की थी, उनका कमेंट एज सच। उन्होंने ये कहा कि सर जिस तरीके से आपने फंक्शनल ग्रामर पढ़ाया आ, वो मैंने भी नहीं उस तरह से ग्रामर को कभी देखा था, और मैंने आपसे पढ़ के अपने बीएड के स्टूडेंट्स को वो चीज़ पढ़ाई है। तो मतलब मुझे लगा कि ठीक है, मैं शायद सही दिशा में काम कर रहा हूँ और मेरी कोशिश भी यही रहती कि अगर मैं एक स्टूडेंट होता तो मुझे क्या दिक्कत आती पढ़ने में, मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाने की कोशिश करता हूँ। जैसे जब बैच की शुरुआत होती है तो मैं ग्रामर प्राइमर कराता हूँ पहले, जैसे पेंटिंग से पहले प्राइमर होती है, तो कोई भी टॉपिक शुरू करने से पहले, बिकॉज हमारी रियलिटी है कि हम बचपन से वो noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition पढ़ रहे हैं, बट स्टिल बहुत सारे लोगों की अभी भी ये रियलिटी है कि उन्हें न्यूज़पेपर में एक सेंटेंस को समझने में दिक्कत होती है।
हम्म।
अगर एडिटोरियल में एक लंबा सा सेंटेंस है तो don't understand the structure of that sentence, क्योंकि हमने पढ़ा बचपन में शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं, और आज वाले वाक्य बड़े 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 हैं। अब उनमें PHRASES भी हैं, उनमें क्लॉजेस भी हैं, उनको पता ही नहीं what is noun phrase, what is adjective phrase. Subject पहली लाइन में, वर्ब चौथी लाइन में, सब्जेक्ट के बारे में you know पूरा क्लॉज लिखा हुआ है, तो वो तो पढ़ रहे हैं सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, उनको वर्ब दिख ही नहीं रहा। तो अब जब हम ये रटने वाले सिस्टम से पढ़ते हैं तो वहां वो दिक्कत आती है।
हम्म।
और मैं चाहता हूँ क्लास जितनी प्रैक्टिकल हो सके, because whatever questions we get in our English paper in any competitive exams, वो इन्हीं अखबारों से उठाते हैं। वो चाहे आरसी का पैसेज है, फिलर्स का क्वेश्चन है, क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन है, आपको सेंटेंसेस वही मिलेंगे, एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन है। बट सब कुछ पढ़ने के बाद अगर मैं एक सेंटेंस नहीं पहचान पा रहा हूँ तो इसका मतलब मुझे कभी लैंग्वेज पे कॉन्फिडेंस आएगा नहीं। तो मैं वही काम सबसे पहले करता हूँ। और वो जनरली बच्चों का ये होता है कि सर ये कहीं नहीं कराया जाता, बट मैं वही कहता हूँ कि मैं अगर एक स्टूडेंट होता तो मेरी शायद दिक्कत यही होती।
हम्म।
तो बड़ा अच्छा लगता है, बहुत सारे इस तरह के मैसेजेस मिलते हैं क्लास में और हमें पता लगता है कि अच्छा इतने सारे सीनियर लोग भी, बहुत सारे डिफेंस फोर्सेस के लोग भी रिटायर्ड होने के बाद, क्योंकि उनको मौका मिलता है सेकंड जॉब के लिए, वो भी मेरे बैचेस के अंदर होते हैं। तो एक अच्छी अनुभूति होती है कि शायद जिस मिशन की वजह से मैं कैट से बैंकिंग एसएससी में शिफ्ट हुआ था कि मैं उन्हें एम्पावर करूं जिन्हें सही मायने में एम्पावरमेंट की ज़रूरत है, तो मैं आ, सही दिशा में शायद काम कर पा रहा हूँ।
हम्म।
तो बहुत ही संतोषजनक रहता है ये मेरे लिए।
सर आपके स्टूडेंट हैं एक शिवम, जो 21 की एज में उन्होंने 5 से भी ज़्यादा एग्जाम्स क्रैक करे और जिसमें से I B P S P O भी एक है। तो आपके हिसाब से वो कौन सी क्वालिटी है जो शिवम के आपको लगता है कि इस वजह से वो इतने सारे एग्जाम क्रैक कर पाया इतनी कम एज में?
आ, सबसे पहली बात कि कोई भी स्टूडेंट जो एग्जाम क्लियर करता है, ये उसकी डेडिकेशन, उसकी मेहनत होती है। हमारा काम सिर्फ गाइडेंस तक सीमित है। जहाँ तक शिवम की बात है, जब उससे मुलाकात हुई, हमने उसके साथ एक इंटरेक्शन भी यहाँ पे किया था, तो बहुत ही डेडिकेटेड स्टूडेंट था और वो हमसे कोविड के टाइम पे जुड़ा था Careerwillapp से। मेरे एक बैच में पहले वो एनरोल हुआ, कॉम्प्रिहेंशन बैच में, फिर बैंक के बैच में आया। एसएससी की तैयारी वो पहले से कर रहा था अपने ग्रेजुएशन के दौरान ही। तो जैसे ही उसकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई, उसके बाद उसका आईबीपीएस पीओ में सिलेक्शन हो गया था। और मैं बताऊं, उसके बाद भी मैं कनेक्टेड था ही, हम सेलेक्टेड स्टूडेंट के साथ कनेक्टेड रहते हैं और वो भी रहते हैं हमारे साथ। तो उसने ये बताया कि उसने एसबीआई पीओ भी क्लियर किया, जो डेफिनेटली एक ऊपर लेवल का एग्जाम है, उसकी डिफिकल्टी लेवल ज़्यादा है। तो यहाँ से निचोड़ यही निकलता है कि कोई भी स्टूडेंट जो सिस्टमेटिक तरीके से प्रिपरेशन कर रहा है, जो उस एग्जाम की डिमांड है, तो यहाँ एज कोई बैरियर नहीं होता, ना आपका बैकग्राउंड कोई बैरियर होता है। ये स्टूडेंट सिंपल बीए था, जैसे कई बार मन में ये होता है कि भाई यहाँ पे मैथ्स है, रीजनिंग है, साइंस बैकग्राउंड होना चाहिए या इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के पास एक उनके पास एक एज होती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये एग्जाम्स और इस ये बैंकिंग भी है डेफिनेटली, अब बैंकिंग डेफिनेटली थोड़ा डिफिकल्ट है तो हम यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं। ये जितने भी हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, बैंकिंग हो या एसएससी हो, यहाँ पे आपका बैकग्राउंड क्या रहा है इसका कुछ खास रोल नहीं होता। जो उन एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है, अगर आप उसको सिस्टमेटिक तरीके से प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप बहुत आसानी से क्लियर कर सकते हैं। और शिवम के बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट रहे अभी जिनके साथ हमने इंटरेक्शन किया, हमारे प्लेटफॉर्म से पढ़े, बहुत कम उम्र में उन्होंने अपग्रेडेशन भी करी। अभी कोई स्टूडेंट उत्कर्ष करके वो 21 साल की उम्र में एमईए में सेलेक्ट हुए थे एमटीएस के जरिए, और जॉब करते करते अभी वो एग्जामिनर बन गए, तो 2000 ग्रेड पे से 4600 ग्रेड पे पे पहुंचे। तो ये उन स्टूडेंट्स की अपनी मेहनत है, हमारा काम सिर्फ गाइडेंस तक सीमित है। तो इसीलिए जब आप जुड़ें तो पूरी श्रद्धा के साथ जुड़ें और जो कहा जा रहा है वो करते रहें। ये बिल्कुल मैटर नहीं करता कि आप कहाँ से आते हैं, आप, आपका एकेडमिक बैकग्राउंड कैसा था, पढ़ने में कैसे थे, आप आसानी से ये सारे एग्जाम्स क्लियर कर सकते
ठीक है, thank you so much sir. बहुत सारी हैवी बातें हो गई हैं थोड़ी सी। मैं भी कुछ जो आपने बातें बताई है ना वो मेरे अभी दिमाग में चल रही है कि थोड़ा मैं और सोचूंगी उसके बारे में।
हैं। मुझे भी मुझे भी बहुत अच्छा लगा इस इंटरेक्शन से, बिकॉज ये एक फ्री फ्लो इंटरेक्शन था और हमने इन पे बहुत सारे ऐसे मुद्दों पे बात की जो हमारे स्टूडेंट्स या हमारे यंगस्टर्स के सामने ये क्वेश्चंस हैं, तो उन्हें थोड़ी सी अगर रियलिटी का पता लगे और चीज़ों को अच्छे तरीके से समझ पाएँ तो शायद उनकी ज़िंदगी आसान होगी।
तो हम्म।
और हम इसी काम के लिए बैठे हैं और मेरी लाइफ का ये पर्सनल मिशन है कि I am a human capital management professional. I love to help out people and organisations in realising their potential. तो एक कोच के तौर पे ये काम भी होता है कि भाई एक स्टूडेंट में जो उसका अच्छा है उसको बाहर निकाला जाए, अगर वो सप्रेस्ड है, दबा हुआ फील कर रहा है तो उसको हम इंस्पायर करें, मोटिवेट करें, तो ये हमारा कर्तव्य भी है। तो बहुत अच्छा लगा इस इंटरेक्शन को आपने यहाँ पे रखा। Thank you very much for having me.
Thank you sir.